Inspector koo drama thriller और सस्पेंस से भरा है, जहां लेडीज इंस्पेक्टर सारे केस सॉल्व करती है। सो, अगर आपको थ्रिलर सस्पेंस देखना पसंद है तो ये ड्रामा ज़रूर देखें। ड्रामा की शुरुआत होती है एक स्टूडेंट से जो लैब में कुछ एक्सपेरिमेंट करती रहती है। फिर बिल्ली देख के क्रिपी वाला स्माइल करती है और लकड़ी काटती रहती है। दूसरी जगह दिखाता है ड्रामा की फीमेल लीड कोयंग को, जो गेम खेलने में इतनी मशरूफ है कि उसके घर जो है पूरा कचरा बना है, मानो कितने दिन से सफाई नहीं हुई है। और जो कंप्यूटर में खेल रही होती है वो भी बहुत पुराना हो गया था कि हैंग होता था बीच बीच में, बेचारी उससे भी परेशान थी। ये बहुत ही गंदगी वे में एंट्री हुई है फीमेल लीड की। फिर बताता है एंटी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, जहां पर नेजेही की एक टीम होती है और उस टीम में से एक एक करके लोग ट्रांसफर ले लेते हैं दूसरी टीम में। बस एक बचता है ग्यंगसू। उस बेचारे से सारे केस भी ले रहे थे दूसरी टीम वाले। ज़्यादा पैसे वाला केस ढूंढने पे उसे एक केस मिल जाता है जो कोई नहीं ले रहा था, बट वो केस में अगर ज़रा से भी गलती हुई तो मुश्किल में पड़ सकती है। बट केस पे काम करने से पहले ही ग्यंगसू हार मान लेता है क्योंकि टीम में अब वो दो ही बचे रहते हैं। नजी ही उसे प्रमोशन ये सब का बोल के मोटिवेट करती है, तुम्हारे अंदर वो फायर है, तुम कर सकते हो। फिर ग्यंगसू बोलता तब भी हम दो मिलके कैसे करेंगे। तो फिर नजी ही बोलती है कि एक और है, और वो लोग जाते हैं Inspector koo के घर पे। देखा जाए तो कचरा वाला घर बोल सकते हैं इसे, जहाँ को क्यंग मतलब Inspector koo जो है वो मन लगा के गेम खेल रही होती है। तो कहाँ नाजी की बात सुनती, तो उसने उसकी घर की लाइट काट दी। कोयंग चिल्लाती रहती है, फिर देखती है नजी ही है, उसे मारने जाती है। फिर नजी ही उसे अपने बैग पे उठा के रेस्टोरेंट पे ले जाती है। उधर सोई पड़ी रहती है। जब ऑर्डर लेने आता है तो वो बेचारा परेशान हो जाता है क्योंकि वो बहुत दिन से नहाई भी नहीं रहती है, उसके आसपास मक्खी घूम रहे होते हैं। फिर नजी आके ऑर्डर देती है। उसकी मरी हुई हालत देख के नजी एक बियर भी ऑर्डर करती है। फिर कोयंग उठ के खाना देखती है बनाते हुए, उसके मुंह में पानी आ जाता है क्योंकि दिन रात से वो गेम ही खेलती थी ना। फिर नजी सब बताती है केस के बारे में कि टोंगिंग जगह का नाम है जहाँ पर किम मिनगू 35 इयर्स का है। वो मॉर्निंग वॉक के लिए गया था बट वापस कभी नहीं आया। उसकी वाइफ ने उसकी मिसिंग दर्ज करवाई है बट मिला नहीं है अभी तक, तो सब समझ रहे कि वो मर गया होगा। इसका फ़ायदा उसकी वाइफ को ही है, बट सब बोल रहे हैं कि वो दोनों बहुत अच्छे कपल थे, एकदम अच्छे से रहते थे। उनकी एक बेटी भी थी किम सिउनमी। वहाँ दूसरी तरफ कोयंग एक ही बार में पूरा बियर पी लेती है। अब उसका दिमाग चलने लगता है और बोलती कैसे मालूम कि दोनों अच्छे कपल थे, कोई घर में कैमरा लगा हुआ है क्या, बाहर सबके सामने नाटक भी तो कर सकते हैं।
नजी बोलती अभी तक सब पे डाउट करती हो, मुझे लगता है कि वो लोग साथ में खुश रहते थे, अच्छे कपल थे। फिर वो लोग देखते रहते हैं, वहाँ टोंगयंग जगह दिखाता रहता है कि वो लोग कैसे साथ में खुश रहते हैं, चर्च पे प्रेयर करते थे और लोग सब भी उनको पसंद करते थे। माउंटेन के पास रहते हैं वो लोग, इसलिए वो लोग हाइकिंग करने भी बार बार जाते थे। उस दिन भी किम मिनग्यू गया था बट फिर गायब हो गया। ढूंढने पे उसका बैग मिला और उसका शूज़ पानी में तैर रहा था, बट उसकी बॉडी नहीं मिली। उसकी वाइफ ने टेम्पलेट भी बांटी है उसकी मिसिंग का। पैसे का प्रॉब्लम नहीं है, बस उसकी बेटी को डायबिटीज़ है तो हॉस्पिटल बिल आता है। फिर वो लोग खाते रहते हैं। फिर नहजी पूछती है केस सेल्फ करोगी ना? कोयंग बोलती है कि एक तो अचानक से घुस के केस दे दी, खुद से सॉल्व नहीं हो रहा था तो मैं नहीं करूँगी, खुद से करो। तो नहजी बोलती कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा तुम्हारे पास, केस तो लेना ही पड़ेगा। बेचारी कोयंग घर पे भी नहीं जा सकती थी क्योंकि इतने दिन से घर से निकली नहीं थी तो उसे पासवर्ड याद नहीं था। नजी खोल के दिखाती है और जैसे ही जाती है, ओ माय गॉड, ऐसा लगता है किसी और का ही घर है, एकदम फुल चमक रहा होता है और उसका कंप्यूटर भी चेंज हो जाता है लेटेस्ट वाले से। वो सब देख के कोयंग तो पूरा शॉक हो जाती है और चालू करने की कोशिश करती है कंप्यूटर को, बट होता नहीं है क्योंकि नेजे ने उस पर लॉक लगाई रहती है। नेजे बोलती है कि अगर चाबी चाहिए तो केस सॉल्व कर दो। कोयंग बोलती है तुम्हें क्या लगता है मैं ये सब नहीं खरीद सकती क्या? फिर गिंगसू उसको बैंक अकाउंट का बैलेंस बताता है कि इतना पैसा नहीं कि तुम खरीद सको, और उसे साफ सफाई का पैसा भी बताता रहता है। तो कोयंग बोलती कि मैंने बोली साफ करने, मेरा कंप्यूटर किधर है? तो बोलता है उसे तो बेच भी नहीं सकते। फिर दिखाता है कि सफाई करने जो आए थे उसका सीपीयू जैसे ही ओपन करते उसमें से कॉकरोचेस निकलते हैं। कोयंग नाटक करती रहती है, तभी नजी उसे कंप्यूटर ओपन करके दिखाती है। वो देख के कोयंग का मुंह बंद हो जाता है और बहुत खुश हो जाती है। फिर नेजी बोलती अगर केस नहीं सॉल्व करोगी तो ये सब वापस कर दूंगी। कोयंग बोलती कि करूँगी ना, और अपने गेम के फ्रेंड लोगों को बताती रहती कि न्यू कंप्यूटर आ गया है, अब से हैंग नहीं होगा। नजी बोलती है कि कल गिंसू कार लेके आएगा तुम्हें लेने, तो बोलती है नहीं मैं उसके साथ काम नहीं करूँगी जिस पे भरोसा नहीं है मुझे। और उससे पूछती रहती कौन हो तुम, असल में कौन हो, नजी के सारे टीम छोड़ दिए, तुम क्यों नहीं छोड़े अभी तक? वो बेचारा ये सब सुन के बोलता मुझे भी काम नहीं करना इस गंदी के साथ, और भाग जाता है। फिर कोयंग अपने गेम में पूछती है किसी को कार चलाने आती है तो एक रेडी हो जाता है। फिर नेजी उसका इंटरव्यू लेती है, सेंटर रहता है उसका नाम, बेचारा वो बोल नहीं सकता है। फिर कोयंग उसके साथ जाती है। फिर दिखाता है स्कूल जहाँ कुछ लड़कियाँ नाटक की प्रैक्टिस करती रहती है और बिल्लियों को ढूंढती रहती है। फिर देखती है कि एक बड़ा सा बॉक्स रखा है बीच में जो यंगजू के लिए रहता है। वो डर के मारे बॉक्स ओपन करती है, उसमें से वही एक्सपेरिमेंट वाली स्टूडेंट बिल्लियों के साथ सरप्राइज देती है। वहाँ इंस्पेक्टर को टोंगयोंग पहुंचकर छानबीन करना शुरू कर देती है और किम मिनग्यू की वाइफ पे नज़र रखती है। देखती है कि उसे वाइफ को सब पसंद करते हैं और बोलती है उसकी बेटी की ट्यूशन फीस, मेडिकल फीस और घर चलाना वो सब कैसे अकेले कर लेगी, बट इंश्योरेंस का पैसा मिलेगा तो कर सकती है।
फिर कार में वो ड्रेस चेंज करती है अपना, अब मस्त दिखती है वो, बट तैयार होने के बाद भीती भी है। फिर उस एरिया का डिटेक्टिव आके पूछता है कि क्या कर रहे हो, तो Inspector koo बोलती घर लेना है, बट सुनी हूँ कोई गायब हो गया, डेंजर लगता है ये एरिया। तो डिटेक्टिव बताता है वो तो वो लोग की किस्मत थी, बाकी एरिया में कुछ ऐसा सब नहीं होता। उसका केमिकल प्लांट भी था जहाँ सब काम करते थे और वैकेंसी भी थी, सब अच्छा चल रहा था, तो क्यों सुसाइड करेगा, बेचारा फिसल गया होगा पहाड़ पे। वहाँ एक अंकल बैठे होते जो फिशिंग कर रहे होते हैं, वो बोलते लोग उसकी केमिकल फैक्ट्री छोड़ते नहीं थे, सब मारे गए थे एक एक करके। ये सब सुन के Inspector koo को कुछ गड़बड़ लगता है। फिर वो चर्च में जाती है जहाँ वो लोग जाते थे, वहाँ ज़ोर ज़ोर से प्रेयर बोलती रहती है और दिखाती है कि बहुत पैसा डोनेट कर रही है और सेंटा को इशारा करती है कि मेरे पैसे ले लो। फिर जाके वो लोग की बेटी किम सिउन मी की ड्राइंग देखती रहती है जिसमें लिखा होता है कि उसके डैडी क्रेयॉन लाए हैं उसके लिए। फिर Inspector koo वो लोग की बेटी के नाम से मिलती है किम ग्योइन की वाइफ से। फिर वो अपने रोने की एक्टिंग से बताती है कि मैंने हस्बैंड खो दी हूँ, इंश्योरेंस वाले भी मुझे समझते हैं कि मैंने ही मारी हूँ, बट मैंने हार नहीं मानी हूँ, तुम भी नहीं मानना हार। तो किम ग्योइन की वाइफ बोलती है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मेरा यकीन है कि वो जिंदा है, मैं वेट करूँगी, आएंगे वो एक दिन, बोल के चली जाती है। वहाँ ऑफिस में ना जी केमिकल प्लांट में जो लोग एक के बाद एक मर रहे थे उस पर रिसर्च करती रहती है। फिर स्कूल में दिखाता है कि किसी ने सारी बिल्लियों को मार दिया है, बस एक बिल्ली बची है। फिर वो एक्सपेरिमेंट वाली स्टूडेंट पता करती है और बोलती है किसी ने कैट को खाने में कुछ मीठा मिला के दिया है। फिर ना जी ही Inspector koo को बताती है कि सच में उस केमिकल प्लांट में लोग मरे हैं, एक हार्ट अटैक से, एक एक्सीडेंट में अपनी वाइफ के साथ और एक ने सुसाइड की है। बट किम मिन ग्यू के घूमने के तीन महीने बाद एक बार उसका फ़ोन ट्रेस हुआ था, बट पुलिस समझी हो सकता है कि चोरी हो गया होगा उसका फ़ोन। फिर जिधर ट्रेस हुआ था वहाँ Inspector koo टेरिस पे खड़े होके देख रही होती है। फिर दिखाता है कि तीन आदमी तीन अलग-अलग होटल जाते हैं, उसके पीछे तीन लड़कियां जाती है, फिर एक ही डिलीवरी बॉय तीनों होटल जाता है। यह सब देख के वो बोलती है कि चलो एक होटल में रूम लेते हैं। वहाँ स्कूल में दिखाता है कि वही स्टूडेंट टेरिस पे खड़े होके सबको देख रही होती है, सेम Inspector koo जैसा लगता है कि Inspector koo का हाई स्कूल का बता रहा है। वो देख रही होती है कि कौन बिल्लियों को जहर दिया होगा। फिर वो अपने फ्रेंड से पूछती है कि अगर पता चल गया तो क्या करोगी, तो वो बोलती है मार दूंगी, कैट को मार दिया है तो उसे जिंदा रहने का भी हक नहीं है। Inspector koo रूम लेती है और वहीं डिलीवरी बॉय बुलाती है। उसके बाद फिर वो रोने की एक्टिंग करती है एक लेडी के सामने और बोलती रहती है कि मेरा हस्बैंड गायब हो गया है। किम मिनग्यू की फोटो दिखाती रहती है और रोती रहती है। वो लेडी बोलती है हम लोग बहुत लड़कों से मिले हैं बट कभी शक्ल याद नहीं रखते हैं, कभी कोई मास्क पहना रहता है तो कभी कोई चश्मा। फिर Inspector koo पूछती है इस मास्क वाले के बारे में, तो वो बताती है कि एक रूम में गई थी तो वो मास्क पहना था, मुझे पसंद नहीं आया इसलिए मैनेजर को कंप्लेन कर दी थी। फिर वो डेट भी बताती है कि किस दिन कंप्लेन की थी उसने।
और बताती है कि पहले भी हुआ था। तो इंस्पेक्टर को पूछती है कि क्या हुआ था, तो वो बताती है यहाँ से दो लड़कियाँ गई थी बट दोनों मर गए, एक एक्सीडेंट में और एक ने सुसाइड कर ली। तो इंस्पेक्टर को पूछती है केमिकल प्लांट के थे, तो बोलती हाँ रूमर था जो बोट में वो लोग गए थे फिशिंग करते टाइम पानी से एक लाश निकली थी। सब बोलते हैं कि वो जिसकी लाश थी वो बोट पे जो लोग रहते थे उसकी मदद करता था, इस, इसलिए वो सबको मार रहा है जो बोट पे था। इतना सुनते ही इंस्पेक्टर को भागती है और बोलती रहती है मार्क्समैन जिस दिन आया है और किम मिनग्यू का फ़ोन जिस दिन ट्रेस हुआ दोनों दिन सेम ही था, अभी भी जिंदा है वो, डर के भाग गया है कि उसे भी मार ना देंगे, बट अकेले ये सब कर नहीं सकता है वो। फिर अगले दिन वो चर्च जाती है जहाँ किम ग्यून की बेटी का फंक्शन रहता है और वो अपने फादर को ढूंढती रहती है, मतलब उसका वेट करती रहती है। और इंस्पेक्टर को ये सब देखती है, सोचती है उसकी ड्राइंग के बारे में और सेंटा को बोलती है कि चलो यहाँ से। बाहर जाके उसकी वाइफ की कार में देखती है कि मीठा स्नैक रखा हुआ है, तो सोचती है उसकी बेटी को तो वो दे नहीं सकती है, मतलब कि मिनग्यू ने सुसाइड नहीं किया और ना ही उसका किसी ने मर्डर किया है, वो जिंदा है और उसकी वाइफ उसे खिला रही है, बट कहाँ है वो। और स्कूल में दिखाता है वही स्टूडेंट स्टाफ के रूम में जाके दूध में कुछ मिला देती है। यहाँ इंस्पेक्टर को पुलिस को कॉल करके बोलती है कोई टायर पंचर कर रहा है, जल्दी आओ, मेरे को डर लग रहा है, और सेंटा को पंचर करने बोलती है। और दोनों जाते हैं उसके घर पे, पूरा ढूंढते हैं कि उधर तो नहीं है कि मिनगी छुपा हुआ, बट वो मिलता नहीं है। फिर उसकी वाइफ देखती कि टायर पंचर हो गया है, वहाँ सब पुलिस भी आ जाती है। पुलिस बोले बोलता है कि चलो छोड़ देता हूँ। फिर यहाँ ढूंढते ढूंढते एक फ़ोन मिलता है, वो उठाती है तो सुनती है कि किम मिनग्यू बोल रहा है कि कुछ खाने को लाओ, कब से भूख लगी है। फिर इंस्पेक्टर को देखती है उस फ़ोन को पाँच मीटर के अंदर ही यूज़ कर सकते हैं। वो लोग ढूंढते हैं पाँच मीटर में कोई जगह जहाँ वो छुप के रह सके। फिर एक जगह मिलती है, इंस्पेक्टर को जाती है उधर ढूंढने, तो किम मिनग्यू वहाँ से भाग जाता है, उसका वो पीछा करती है। फिर आगे जाके किम मिनग्यू उसे मारता है और भाग जाता है और पेड़ पे ग्रीन कलर का निशान दिखता है तो उसका पीछा करता रहता है। जब इंस्पेक्टर को, को होश आता है तो वो भी उसी निशान का पीछा करके जाती है। फिर किम मिनग्यू एक गुफा जैसा रहता है, उधर घुस जाता है, पर जब इंस्पेक्टर को पहुंचती है वहाँ उस दरवाजे के पास पत्थर गिरता है। इंस्पेक्टर को भाग के दरवाज़ा खोलती रहती है जोर लगा के, देखती है तो किम मिनग्यू वहाँ बेहोश हो जाता है कि मर जाता है पता नहीं, बट वहाँ पड़ा रहता है। आवाज़ देती रहती है, वो सुनता नहीं है और ये सब कोई टेलीस्कोप में देखती रहती है। दिखाता है स्कूल में कि कोई वो मिलावट वाला दूध पी लिया है और मर गया है और दरवाजे के बाहर वही स्टूडेंट रहती है। फिर अगले दिन सब स्टूडेंट नाटक की प्रैक्टिस करते रहते हैं, तभी वही स्टूडेंट बोलती है कि जेनिटर अल्कोहल पी लिया दूध के बाद, नहीं तो मर जाता, मुझे मारना था उसे, बट लगता है ये काफ़ी नहीं था। तो उसकी फ्रेंड बोलती है क्या बात कर रही हो, तो वो बोलती तुम ही मारना चाहती थी ना।
उसकी फ्रेंड ये सब सुन के डर जाती है। फिर वो लोग के सर आते हैं और बोलते हैं पुलिस आई है छानबीन करने के लिए, और वो पुलिस वाली वही सर की वाइफ रहती है एंड वो रहती है Inspector koo, जो बोलती है वही स्टूडेंट को कि तुमसे स्टार्ट करते हैं बातचीत। तो वो बोलती है मैं पहले चली गई थी इसलिए मुझे नहीं मालूम। तो Inspector koo बोलती है डिसाइड मैं करूँगी कि तुम्हें पता है कि नहीं। वहाँ जो टेलीस्कोप वाली लड़की रहती है वो वही स्टूडेंट रहती है। उसे देख के Inspector koo शॉक हो जाती है और यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है। वो एक्सपेरिमेंट वाली स्टूडेंट और टेलीस्कोप वाली लड़की ड्रामा की सेकंड फीमेल लीड रहती है सॉन्ग यी क्यंग।
सोंगी मतलब वही स्टूडेंट रेडी रहती है पत्थर लेके। जैसे ही किम गियोन वो गुफा में घुसता है पत्थर गिरा देती है और सीन का मजा लेती रहती है। थोड़ी साइको लगती है। उसमें किम गियोन मर जाता है। फिर जिधर किम गियोन छुपा था उधर जाके शॉर्ट सर्किट करके सारे सबूत ले लेती है। वो घर को जलता देख के भी मजा लेती रहती है। सच में साइको लगती है। फिर अगले दिन पुलिस आके देखती रहती है और न्यूज़ आता रहता है कि किम गियोन जो नहीं मिल रहा था वो एक गुफा में गया है। उस गुफा में केमिकल था जिसे सांस में लेने की वजह से वो मर गया। और ये सब न्यूज़ चीफ यंग जो कि चिल्ड्रन फाउंडेशन की चीफ रहती है देखती रहती है और अपने असिस्टेंट से Inspector koo की इंफॉर्मेशन लेती है। फिर सोंग ये अपने घर जाती है जहां उसकी आंटी उसे पूछती है कि कहाँ थी रात भर, वो बहाना मार लेती है। फिर उसकी आंटी पूछती है कि वापस से वही सपना आया था क्या, तो वो बोलती है नहीं नहीं अभी ठीक हूँ मैं करके। फिर जाके अपने स्कूल की फोटो देखती है जिसमें Inspector koo भी रहती है। वहाँ Inspector koo पुलिस स्टेशन में बैठ के सोचती रहती है ये सब सही में हादसा था या किसी ने करवाया है, कुछ तो गड़बड़ है। फिर उसके बाद वो पुलिस वाले से पूछती है कि जो केमिकल प्लांट में लोग मरे थे उस पर कितना रिसर्च किए हो, तो पुलिस वाला बोलता इन्वेस्टिगेशन करने जैसा कुछ था ही नहीं, केस एकदम सिंपल था, सबका एक्सीडेंट से मौत हुई है। तो Inspector koo लीजुन के बारे में पूछती है जिसकी लाश पानी से मिली थी, तो वो बोलता है लीजुन तो बस पी के घूमता था तो पानी में गिर गया होगा। फिर से Inspector koo बोलती है कुछ तो गड़बड़ है, इतना गड़बड़ तो एसीपी प्रद्युमन भी नहीं किया होगा सीआईडी में। फिर सर खुजलाते हुए चली जाती है। फिर वहाँ नर्जी और गिनसू लीजुन के फुनरल पे जाते हैं। वहाँ देखते हैं कि किम ग्यून की वाइफ आई थी इधर। फिर Inspector koo उसकी वाइफ से मिलने जाती है। वहाँ जाके बोलती है कि मैंने कुछ नहीं बताई हूँ पुलिस को, तुम्हें इंश्योरेंस का पैसा मिल जाएगा, टेंशन मत लो। उसकी वाइफ बताती है कि किम ग्यून ने ही प्लान बनाया था कि अगर एक साल ऐसा नाटक करेंगे तो इंश्योरेंस का पैसा मिल जाएगा, फिर ये जगह छोड़ के चले जाएंगे। तो Inspector koo बोलती बट उसने एक बेवकूफ़ी वाला काम किया, उसका फ़ोन ऑन करके अपनी बेटी के बारे में नहीं सोचा। वो गुफा के हवा में केमिकल होना और उसके घर को शॉर्ट सर्किट करके जला के सबूत मिटाना, ये सब तुम नहीं की होगी तो कौन किया है फिर? तो वो बोलती कि हाँ मैंने नहीं की हूँ, मुझे एक वीडियो आया था किम गिवेन का कि वो किसी और लड़की के साथ है, तो मैंने उसका फ़ोन तोड़ दी जाके। फिर मुझे कॉल आया और लीजिन के बारे में पूछ रहे थे और बोले कि अगर किम गिवन मर गया तो ज़्यादा अफसोस ना करने।
और मुझे बोले हेल्प करने। फिर मैंने उसको बताई कि पेड़ पे ग्रीन वाला निशान फॉलो करने अगर कुछ हुआ तो इमरजेंसी के लिए। मुझे नहीं पता था ऐसा कुछ हो जाएगा और रोती रहती है बोल के। फिर इंस्पेक्टर को बोलती है, तुम्हें तो पता था, तुम चाहती थी कि वो मर जाए, तो अभी क्यों रो रही हो? उसकी वाइफ थप्पड़ मारती इंस्पेक्टर को, को और बोलती, जिस पे सबसे ज़्यादा विश्वास करो वो ऐसा निकल जाए तो कैसा लगता है पता है? इंस्पेक्टर को सोचती रहती है जहाँ उसके हस्बैंड और वो बैठे रहते हैं, उसकी एक इमेज दिखाता है। इंस्पेक्टर को सोचती है कि कैसे ली जून पानी में तैर नहीं पाया होगा और ये लोग सब मज़े ले रहे थे, तभी एक एक करके ये लोग मर गए, वो भी ऐसा कि किसी को शक ना हो कि मर्डर हुआ है। सोंगी जो रहती है वो एक स्कूल में टीचर का काम करती है। फिर एक शिप दिखाया जाता है जिसमें सोंगी और उसका पार्टनर बात करते हैं, मतलब इतने लोग को मारने के लिए वही हेल्प किया था, जहां वो सब एविडेंस साफ करता है जो किम गियोन के पास से उठाया था। फिर पता चलता है कि इंस्पेक्टर को के हस्बैंड जो सोंगी के सर भी थे उसने सुसाइड कर ली है। वो ये भी बोलता है कि इंस्पेक्टर को अगर छानबीन ज़्यादा करेगी तो उसे भी मार देंगे। सोंगी बोलती है कि और कोई नहीं है क्या मारने के लिए? वहाँ इंस्पेक्टर को गेम में हारती रहती है क्योंकि उसके दिमाग में वैसे ही बहुत कुछ चल रहा होता है। तभी नहजी आती है और बोलती है, मुझे निकाल रहे हैं, मेरी टीम जो है वो बैन हो गई है, टीम बी, तुम काम नहीं कर पाई इसलिए ये कंप्यूटर भूल जाओ। तो इंस्पेक्टर को बोलती, मर्डर है, एक्सीडेंट नहीं है, ये सब प्लानिंग करके हुआ है। वहाँ सोंगी अपनी स्कूल फ्रेंड से मिलती है, वो बेचारी बहुत डरी रहती है। फिर सोंगी अपने सर मिस्टर जुंग मतलब इंस्पेक्टर को के हस्बैंड के बारे में पूछती है कि क्यों सुसाइड की उनने। तो वो बताती है कि अफवाह थी कि मिस्टर जुंग का किसी और के साथ चक्कर चल रहा था और वो पानी में डूब के मर गई है। लोग तो बोल रहे हैं कि मिस्टर जुंग नहीं मारा है। उसकी वाइफ मतलब इंस्पेक्टर को पुलिस वाली थी, इसलिए उसने ये मर्डर को एक्सीडेंट साबित की है, बट मिस्टर जुंग शर्मिंदा की वजह से सुसाइड कर ली है। इंस्पेक्टर को जॉब छोड़ने से पहले अपने हस्बैंड को बेगुनाह साबित करना चाहती थी, बट कर नहीं पाई। तो सोंगी बोलती, सच में मिस्टर जुंग बेचारे को मारी थी? वैसे भी अगर वो मरे तो मिस्टर जुंग को भी जिंदा रहने का हक नहीं है। और ये सेम डायलॉग वो बोली रहती है कैट के लिए। बेचारी डर के मारे जाती रहती है। तभी सोंगी बोलती है, अपना नंबर चेंज कर दियो ना, तो नया नंबर दो ना। बट बेचारी कांप जाती है और उस पर पैर पकड़ के रोती रहती है कि यार अकेले छोड़ दो मुझे प्लीज़। वहाँ इंस्पेक्टर को गेम खेल के रखती है, तभी सुनती है कि कोई बोल रहा है कि मैं सुसाइड करने जा रहा हूँ, जीने का कोई मकसद नहीं है। ये सब सुन के वो उसके घर का एड्रेस निकाल के उसके घर जाती है और उसे रोकती है सुसाइड करने से। बट वो बोलता है कि बिल्डिंग से कूद जाऊंगा। इंस्पेक्टर को उसे कूद के दिखाती है, जहां वो कचरे वाली गाड़ी में जाके गिरती है और यह सब सेंटा देख लेता है। इंस्पेक्टर को कचरे के ढेर से उठ के जाती है और टैक्सी ढूंढती रहती है, बट मिलती नहीं है। फिर एक टैक्सी वाला उसे बैठाता है और वो रहता है चीफ यंग का असिस्टेंट।
और उसे लेके जाके एक बिल्डिंग के पास छोड़ देता है। वहाँ जाके इंस्पेक्टर को देखती है कि चीफ योंग जो है वो नहा रही है। वहाँ चीफ योंग उससे पूछती है कि किम गियोन की वाइफ ने क्या बोली, तो बोलती कुछ नहीं, बस ऐसे ही बात की है। फिर पूछती कि क्या लगता है तुम्हें कौन मारा होगा किम गियोन को, तो इंस्पेक्टर को बोलती वो केस तो एक्सीडेंट बोल के बंद हो गया है। चीफ योंग बोलती बट तुम भी तो मर्डर समझ रही हो ना, बताओ मुझे ऐसा क्यों लग रहा है तुम्हें। तो इंस्पेक्टर को वही बोलती है कि एक एक करके सबको ऐसे मार रहे हैं कि एक्सीडेंट लगे, मर्डर नहीं। मैंने बहुत बता दी, अब तुम बताओ मुझे ऐसे यहाँ लाने का क्या मतलब है, क्या चाहती हो। तो बोलती है मुझे भी कुछ सही नहीं लग रहा है, चलो साथ में मिलके पकड़ते हैं मर्डर को, मैं तुम्हें इन्फॉर्मेशन दूंगी, तुम काम करना। फिर इंस्पेक्टर को बोलती है कि मैं खुद टीम बनाऊंगी, एंटी इंश्योरेंस कंपनी की टीम भी ही चाहिए मुझे। दोनों डील मान लेते हैं। फिर चिंग योंग बोलती है कि अगर बात बाहर गई तो के मार देगी, हम लोग किलर मर्डर को के बोलते हैं। फिर इंस्पेक्टर को घर जाती है, वहाँ देखती है कि बिल्डिंग के नीचे सेंटा भिखारी के हालत में मिलता है, क्योंकि बेचारा कचरे के मैदान में जाके उसे ढूंढ जो रहा था। फिर जाके दोनों फ्रेश होते हैं। वहाँ नेजी को ऑफिस से निकाल रहे थे, तभी इंस्पेक्टर को आती है और बोलती है कौन कौन से केस है, चलो सॉल्व करते हैं, परफॉर्मेंस बढ़ाते हैं। फिर वो लोग केस सॉल्व करना शुरू करते हैं। एक केस रहता है कि एक अंकल सीढ़ी से गिरने की वजह से उनकी कमर में दर्द है, तो वो कमर से झुक नहीं सकते। इंस्पेक्टर को बताती है कि पहले उनके सामने सेम गिर के बताओ और देखो। किंगसी उनके पास जाता है और सेम गिर के बताता है और चला जाता है। वही अंकल पैसा उठा लेते हैं कमर झुक के, मतलब कुछ नहीं हुआ है उनको कमर में, तो इंश्योरेंस उनका कैंसिल हो जाता है। फिर दूसरा केस रहता है कि एक एक्सीडेंट में एक लेडी बहरी हो गई है, तो इंस्पेक्टर को उसकी दुकान पे जाती है और फ़ोन पे एक्टिंग करती है उसके बेटे की एक्सीडेंट की, और बोलती रहती क्या आपके पेरेंट्स से नहीं कांटेक्ट कर पा रहे क्योंकि उसकी माँ बहरी है। तो वो टेंशन में आ जाती है ये सब सुन के और बोल पड़ती है कि किधर हुआ है एक्सीडेंट। फिर मतलब कि उसका कान बहरा नहीं है और उसका भांडा फूट जाता है, मतलब इंश्योरेंस यहाँ भी कैंसिल। फिर एक तीसरा केस रहता है कि एक अंकल थायराइड कैंसर के लास्ट स्टेज पे है, तो इंस्पेक्टर को बोलती है कि इंश्योरेंस प्लानर को बुला। वहाँ सोंगी अपनी आंटी के साथ साइकोलॉजिकल डॉक्टर के पास मिलती है क्योंकि एक ही सपना उसे बार बार आता था उसके लिए। तभी उसकी आंटी को कॉल आता है और वो रहती है इंश्योरेंस प्लानर जिसे इंस्पेक्टर को मिलना चाहती है। तो वो और सोंगी दोनों हॉस्पिटल जाते हैं। सोंगी की आंट जाके वो अंकल से मिलती है। तभी इंस्पेक्टर को पूछती है क्या तुम्हें इसने बताया था कि थायराइड कैंसर है इसे इंश्योरेंस लेने से पहले? तो वो अंकल बोलते हैं याद है मुझे तुम बोली थी कि कोई चेक नहीं करेगा रिकॉर्ड बाद में, इंश्योरेंस मेरे हॉस्पिटल बिल में काम आएगा करके। फिर इंस्पेक्टर को बोलती है अगर ये सब सच बोल रहा है तो तुम्हारी जॉब चली जाएगी। फिर सोंगी अंदर आ जाती है और बोलती मेरी आंटी ऐसा कुछ नहीं कर सकती है, कोई सबूत नहीं है ना कि उनने ऐसा बोले होंगे। तो उसकी आंटी बोल देती है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं बोली, तो मतलब वो अंकल का इंश्योरेंस भी कैंसिल हो जाता है।
Inspector koo जाती रहती है, सोंगी उसके बाल से कुछ निकालती है और फिर जाती है। तभी Inspector koo बोलती है कि ऐसा क्यों बिहेव कर रही हो कि मुझे जानती नहीं। स्कूल टाइम का दिखाता है जहाँ Inspector koo सोंगी से पूछ रही है जेनिटर के बारे में, जिसकी हालत ख़राब हो गई थी दूध पी के। तो वो बोलती है मुझे नहीं मालूम, मैं तो पहले ही चली गई थी, बेचारा बहुत अच्छे थे, रेस्ट इन पीस। फिर लास्ट एपिसोड में देखे थे Inspector koo सोंगी को बोलती है कि ऐसे अनजान क्यों बन रही हो सोंगी। तो सोंगी एक्टिंग करती है सोचने की और बोलती Inspector koo मिस्टर जंग की वाइफ, और खुश होने की एक्टिंग करती और बोलती अब भी अभी पता चला मिस्टर जंग के बारे में, बहुत दुख हुआ सुन के। ये सब सुन के Inspector koo को अजीब सा लगने लगता है। वो उसको बोलती है जाओ यहाँ से, और खुद वहाँ से चली जाती है। सेंटा उसे कार में ले जाता है। Inspector koo इमेजिन करती है कि मिस्टर जंग मतलब उसके हस्बैंड उसके बाजू में है, तो गाड़ी रोकने बोलती है। जब सेंटा नहीं रोकता तो गाड़ी से कूद के भागने लगती है। सोंगी ये सब देख के मजा लेती रहती है। नजी जब अपने घर आती है तो देखती है कि उसका पूरा घर बिखरा है और उसके डैडी पड़े हुए हैं। डर के उठाती है उनको, तब मालूम पड़ता है उसे कि वो उसके ही बेटी के साथ खेल रहे थे। फिर नेजी चीफ योंग से मिलने जाती है और उनको बोलती है कि अब से जो भी बात होगा मुझे बताने डायरेक्ट, क्योंकि Inspector koo मेरी टीम है और मैं टीम लीडर हूँ, आखिर में मुझे ही देखना है मेरी टीम को। तो वो बोलती है ठीक है। फिर नेजी जाके अपने मैनेजर से माफ़ी मांगती है कि लास्ट चांस देने मुझे, मतलब इंश्योरेंस कंपनी से नहीं निकालने। तो उसकी मैनेजर उसे बेसमेंट वाला ऑफिस में शिफ्ट कर देती है। फिर नेजी, गिंगसिंग और Inspector koo एंड सेंटा चारों जाते हैं नए ऑफिस में। वहाँ एक डिलीवरी बॉय आके सारी फाइल देता है जिसका मर्डर एज अ एक्सीडेंट हुआ है, मतलब मर्डर हुआ है बट उसे एक्सीडेंट बताया गया है। और ये फाइल जो रहती है चीफ यंग भेजी रहती है और पेपर पढ़ता है जिसमें लिखा होता है कि कुछ ज़रूरत पड़े तो कॉल करना, और उसे जला देता है। वो देख के Inspector koo तालियां मारने लगती है। फिर एक और डिलीवरी आती है जिसमें Inspector koo की विस्की रहती है। फिर नेजी किंग्स को सब बताती है कि अब से हम लोग इंश्योरेंस कंपनी के लिए काम नहीं कर रहे, बल्कि के नाम के मर्डर को ढूंढेंगे। और बोलते जितनों का मर्डर हुआ है उन सब में कुछ कॉमन नहीं है, अलग जगह पे भी रहते थे, फिर क्यों मारे होंगे? तो Inspector koo बोलती ये मत सोचो क्यों मारा होगा ये सबको, बल्कि ये सोचो इतने सारे लोग में यही क्यों मारे। फिर गिंगसिंग बोलता हो सकता है वो लोग का एक ऑफिस हो जिसमें वो लोग ऑर्डर लेते हो, या फिर हो सकता है वो लोग का ग्रुप हो जिसमें वो लोग चूज करते हो किसको मारना है। ये सब बकवास तीनों में से कोई नहीं सुनता है। वहाँ सोंगी और उसकी आंटी रेस्टोरेंट में खाती रहती है। तभी न्यूज़ आता है कि एक लड़के ने अपनी गर्लफ्रेंड की वीडियो रिलीज़ करने इस पे सिर्फ फाइन भर के उसे छोड़ दिया गया है। ये सुन के उसकी आंटी बोलती है ऐसे लोगों को तो सज़ा मिलनी चाहिए। फिर सोंगी न्यूज़ देखती है और फिर अंधेरा छाता है और उसे किसी की परछाई दिखती है और ये सब वो इमेजिन करती है और अपनी आंटी को बोलती है आपकी ख्वाहिश पूरी कर दूंगी उसको सबक सिखा के। तो उसकी आंटी हंसती रहती है।
फिर वो लोग जाते हैं ड्रामा देखने। उस ड्रामे की सीख रहती है कि अपनी आंखें खोल के खुद को देखो। फिर एक रेस्टोरेंट के बाहर सोंगी व्लॉग बनाती रहती है और उस रेस्टोरेंट में वही लड़का बैठा होता है जिसको पुलिस ने सिर्फ फाइन लेके छोड़ दिया था। फिर रेस्टोरेंट में सोंगी का पार्टनर आता है, बोलता है नेटवर्क चेक करना है और वहाँ के वाईफाई को हैक करके वो लड़की की मोबाइल की इन्फॉर्मेशन सोंगी के मोबाइल में दे देता है। सोंगी पढ़ती है कि उसे सब कांग्रेस बोल रहे हैं जेल से निकलने के लिए। फिर उसका पार्टनर सीसीटीवी कैमरा से भी फुटेज निकाल देता है। फिर सोंगी एक्सपेरिमेंट करके तेल में कुछ मिलाती है और फ्रेंच फ्राई बना के उसमें कुछ दवा लगा के चूहों को देती है। फिर उसका डिलीवरी आता है, वो डिलीवरी बॉय बोलता है बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो सोंगी बोलती है रुको तुम्हें भी देती हूँ। फिर सोंगी वही फ्रेंच फ्राई उसे देती है, वो बड़ा शौक से खाता है और यहाँ वो चूहा फ्रेंच फ्राई को चाट के मर जाता है। फिर वही लड़के के घर में घुस के उसके नेजल इन्फ्लेमेशन मतलब नाक की दवा में कुछ मिला देती है और उसे जो डिलीवरी आती है वो वही ड्रामे की बुक रहती है जो उसने देखी थी और उसको पढ़ती रहती है। अब असल गेम शुरू होता है। सोंगी का पार्टनर वही मिलावट वाला तेल एक पार्क में रखता है। उधर उसे कोई दूसरा उठाता है और किसी को कार में जाके दे देता है। फिर उसको एक मैसेज आता है अननोन नंबर से कि अब तुम्हारी बारी है और देखता है उसके कार में एक डॉल लटक रहा होता है। फिर एक और लड़की को चीट मिलती है जिसमें वही लिखा होता है और उसके बैग में वो डिश वॉश रहता है और वही डॉल का कीचेन लटका रहता है। फिर एक और को सेम मैसेज आता है और सेम डॉल होता है, मतलब सोंगी ये लोग के हेल्प से उसको मारेगी, बट कैसे आगे देखते हैं। फिर एक कॉलेज का फेस्टिवल होता है जहां वो लड़का आता है, उसके कैप में कैमरा लगा होता है और सब रिकॉर्ड होता रहता है और उस फेस्टिवल में सोंगी भी आई रहती है। फिर वही कार वाला वो कुकिंग ऑयल लेके आता है और एक फूड स्टॉल के किचन में जाके रख देता है जहां वो लड़के ने ऑर्डर किया रहता है। उसी तेल में बना हुआ फ्रेंच फ्राई वो खाता है। वहाँ लोग सब बबल उड़ाते हैं तो एक उसमें जाके वो डिश वॉश डाल देता है। फ्रेंच फ्राई खा के वो जाता है लड़कियां देखने। तभी एक आदमी के बलून लाता है और बोलता है फेंको किसी पे भी। सब फेंकने लगते हैं, तभी एक लड़की उस पे भी फेंक देती है। उसके बाद से उस लड़के की तबीयत खराब हो जाती है, सांस लेने नहीं होता है उसको। लड़खड़ाते लड़खड़ाते जाके एक जगह पे बैठ जाता है। वहाँ सोंगी दूर से देख के उसे मज़ा लेती रहती है और बोलती है आँख खोल के खुद को देखो, जो कि वही ड्रामे का सीख रहता है। तभी उस लड़के के पास उसकी गर्लफ्रेंड आती है और उसे बोलती है कि वीडियो डिलीट करनी, बट वो जब नहीं सुनता तो उसे चाकू से मारती रहती है बार बार। सब लोग उसे देखने लगते हैं, फिर पुलिस आके उसे अरेस्ट कर लेती है। उस कॉलेज का कुछ कुछ फुटेज सोंगी का पार्टनर डिलीट कर देता है। जब सोंगी को बुरा लगता है उस लड़की के लिए तो एक वीडियो रिलीज करती है जिसमें वो लड़का मर रहा होता है और तीन कार्टून झगड़ा कर रहे हैं कि मैंने किया मैंने किया।
ये क्लिप उसका पार्टनर और इंस्पेक्टर को दोनों देख लेती है। इंस्पेक्टर को समझ जाती है कि ये के का ही काम है, तो वो लड़के का पोस्टमार्टम देखने हॉस्पिटल जाती है। वहाँ सोंगी का पार्टनर उसकी सारी भूख जिससे सीख लेके उसने सबको मारी है वो बैग में भरता रहता है और सोंगी पे चिल्लाता है कि क्या ज़रूरत थी वीडियो की, इतना ही है तो जाके सरेंडर कर लो, तुम्हें क्या लगता है तुम्हें नहीं पकड़ पाएंगे? तो वो बोलती नहीं, अचानक से मरे हैं, एक्सीडेंट ही बोलेंगे, किसी को पता नहीं चलेगा। फिर भी वो बुक सब निकालता है और बोलता है इसे देख के कोई भी समझ जाएगा, ऐसी हरकत करके हम सबको मुश्किल में मत डालो, अगर ऐसी करती रहोगी तो मैं हेल्प नहीं करूँगा। तभी सोंगी उसकी गर्दन में कुछ छुपाती है और बोलती है बस हुआ, सब्र का इम्तिहान मत लो, बुक सब रख दो वापस। वो बेचारा रख देता है। वहाँ इंस्पेक्टर को डॉक्टर से मिलती है और पूछती है वो लड़के के बारे में, तो बोलता है कुछ निशान नहीं है जख्म या हाथापाई का। फिर जाके सबूत देखती है तो उसे उसकी टोपी मिलती है जिसमें कैमरा मिलता है। वो कैमरे में फुटेज चेक करती है। फिर वो फेस्टिवल जाती है जहाँ उसको पता चलता है कि बलून फाइट जो है वो बाहर से किसी ने लाया था, वो फेस्टिवल का नहीं था। फिर ग्यूंगसुक आके बताता है उस लड़के के बॉडी में क्या क्या मिला और बहुत सारे केमिकल का नाम लेता है और पूछता है ये सब तो जहर नहीं लग रहा है। तो इंस्पेक्टर को बोलती है कि अगर एक केमिकल के बारे में बात करेंगे तो जहर नहीं है, बट सब केमिकल को मिला देंगे तो जहर से बड़ा खतरनाक हो जाएगा। फिर बताती है कि एक केमिकल तेल में, दूसरा केमिकल बबल में और एक और बलून में था, तभी जाके जहर हो गया है और ये सब बड़ी प्लानिंग के साथ किया है। फिर नेहजी जाके सीसीटीवी चेक करती है और देखती है कि कुछ कुछ डिलीट रहता है। सोंगी का पार्टनर टेंशन में रहता है। फिर नेजी उसको ढूंढती है जो बलून लेके आया था फेस्टिवल में। फिर उसका एड्रेस मिल जाता है, वो लिखती है। फिर इंस्पेक्टर को उसके घर पहुंच के उसे पूछताछ करती है तो वो बोलता है मुझे किसी ने बोला था इसलिए मैंने किया, बस हेल्प किया हूँ, मुझे पैसा ऐसा नहीं मिला है। तभी सेंटा देखता है वो डॉल, फिर इंस्पेक्टर को, को बताता है तो वो अंदर छलांग मार के जाके वो डॉल ले लेती है। फिर वो लोग चले जाते हैं तो वो लड़का सबका फोटो खींचता है कैमरा से और ये करते इंस्पेक्टर को देख लेती है और बोलती है यही के तक पहुंचा सकता है। फिर वो लोग उसका पीछा करते हैं, देखते हैं कि उसने वो कैमरा किसी को बेच दिया है। फिर वो लड़की का पीछा करती है इंस्पेक्टर को, वो मेट्रो में चढ़ जाती है तो इंस्पेक्टर को देखती है उसके पास भी सेम डॉल है तो उसके पीछे चढ़ती है। फिर वो लड़की उतर जाती है और सोंगी को सब की फ़ोटो भेज देती है जो अपनी आंटी के साथ जिम में थी। फिर वो अपनी आंटी का आईडी कार्ड ले लेती है इंश्योरेंस कंपनी का। वहाँ इंस्पेक्टर को उस लड़के की गर्लफ्रेंड से जाके मिलती है और पूछती है तुम्हें भी फ़ोन आया था हेल्प के लिए, तो वो बोलती है कि नहीं। फिर बोलती है तुमने नहीं मारे हो उसे, वो पहले से मर गया था, कोई तुम्हारी मदद किया है, ये लो नंबर, अगर वो लोग फ़ोन करेंगे तो मुझे बताना, पकड़ना है मुझे। तो बोलती क्यों बताऊंगी, सिर्फ उसने ही मेरी मदद की है, उसको कैसे धोखा दूं। ये सुन के इंस्पेक्टर को, को स्कूल का टाइम याद आता है जहाँ उसे सोंगी पूछती है तुम क्या करती अगर किसी को मारना है और पकड़े भी नहीं जाना है तो। तो इंस्पेक्टर को बोलती एक पुलिस से पूछ रही हो। फिर वो बोलती ऐसे ही है, कितना इंटरेस्टिंग होगा ना।
तो Inspector koo बोलती है मैं पहले देखूंगी किसको मारना है, मतलब टारगेट कौन रहेगा, फिर वो लोग क्या खाते हैं, कहाँ जाते हैं, ये सब देखूंगी, फिर ऐसा मारूंगी कि एक्सीडेंट लगे, और ये सब खुद नहीं करूंगी, दूसरों से करवाऊंगी जो कभी मुझे धोखा ना दे। मतलब सोंगी जो स्टाइल में मर्डर करती है वो उसे Inspector koo ही बता। सोंगी अपनी आंटी का I card use करके कंपनी में घुस जाती है और एक माइक वो लोग के ऑफिस में लगा देती है। फिर तभी सेंटा आ जाता है। वो देखता है कि कचरे का डब्बा रखा है तो उसे पार्किंग लॉट में जाके रखता है। उसमें से छुप के सोंगी जाती रहती है। फिर सेंटा को याद आता है कि कुछ सफाई करने वाले आंटी से वो मिला था तो वो लोग परफ्यूम नहीं लगाते थे, बट सोंगी ने लगाई थी, तो उसको हम्म हम्म करके बुलाता रहता है, बट वो भागती है तो सेंटा भी उसके पीछे भागता है। दोनों रोड पे टॉम एंड जेरी खेलते हैं। आखिर में टॉम मतलब सेंटा, जेरी मतलब सोंगी को पकड़ नहीं पाता है। सोंगी एक छोटी सी बिल्डिंग के टेरिस से कूदी मारती है, जिसकी वजह से उसके पैर में मोच आ जाती है। वहाँ गिंगसिंग Inspector koo और नजीब को वो कार्टून वाले वीडियो के बारे में बताता है कि ये वीडियो यूएस में बना है। एनी, बॉनी एंड सिंडी तीनों मिल के बच्चों को एबीसीडी पढ़ाते हैं। जो वीडियो हमने देखे थे कि जिसमें वो लोग लड़ते हैं कि मैंने किया मैंने किया, वो एक्चुअली टेबल के नीचे पैनकेक गिरा होता है, इसलिए वो लोग झगड़ते हैं। तो Inspector koo पूछती किसने गिराया था, तो वो बताता है कि कैमरामैन गिराता है और बाद में हंसता है। Inspector koo बोलती है ऐसा सब बच्चों को सिखाते हैं ये लोग। फिर वो लोग बात करते हैं कि ये वीडियो के ज़रिए के अपना मैसेज दे रही थी। इतने फटाक से वीडियो डाली है मर्डर के बाद कि उस वीडियो के बारे में वो जानती थी, मतलब हो सकता है यूएस में पली भरी हो। फिर Inspector koo बोलती है कि दिमाग नहीं चल रहा है। फिर देखती है तो उसकी विस्की भी ख़त्म हो गया है, तो उसमें पानी मिला के पीती रहती है, जिससे वो एकदम रिचार्ज हो जाती है और अब उसका दिमाग चलने लगता है। तभी सेंटा भागते हुए आता है, उसे देख के पूछते हैं कि कहाँ थे। फिर देखते हैं कि उसकी पूरी बॉडी में से स्मेल आ रहा है। फिर वो सबको बताता है कि कल रात यहाँ कोई घुसा था और मुझे यकीन है कि वो के था। फिर वो लोग सीसीटीवी देखते हैं कल रात का, उसकी बात पे कोई यकीन नहीं करता। तो गिंगसिंग बोलता है कि सच ही बोल रहा होगा, वो उसके पीछे कुछ सोच के भागा होगा, अगर वो शरीफ होता तो भागता थोड़ी। तो Inspector koo उसके पीछे भाग के दिखाती है तो वो भी भागता है। फिर बोलती है कि कोई भी ऐसे भागेगा ही। वहाँ सोंगी वो लोग की बात सुन के मज़ा लेती रहती है। फिर वो लोग ऊपर की तरफ देखते हैं, आवाज़ आती है तो वहाँ से सेंटा माइक निकाल के पानी में फेंक देता है। सोंगी सब समझ जाती है। फिर वो लोग एक रेस्टोरेंट में जाते हैं खाने को। वहाँ गिंगसोम पूरा रेस्टोरेंट में छानबीन करता है कि यहाँ तो नहीं है ना कुछ माइक वाइक। उसे देख के Inspector koo बोलती कुछ गलत किए हो क्या, नहीं ना तो मत करो ये सब। कैसी उसी को मारती है जिसने कोई पाप किया हो, इसलिए सेंटा भी बचा है अभी भी। गिंगसिंग बोलता है कि फिर तो उसने पूरा बात सुन ली होगी हम लोगों ने जो भी बोले थे यूएसए वाला। तो सेंटा बोलता है लड़की थी वो। सेंटा बोल नहीं सकता है तो हर बार वो मोबाइल में लिखता है और वो बात उसके मोबाइल से आती है। तो उसे पूछते कि पक्का लड़की थी, तो बोलता हाँ।
नहजी बोलती एक लड़की जिसकी उम्र कुछ बीस साल हो और जो यूएस में रहती थी। Inspector koo सोचती रहती है। वहाँ सोंगी की आंटी को एक पूछती है कि क्या कल रात तुम कंपनी में आई थी, तुम्हारा लॉगिन है? तो वो बोलती कि नहीं, क्योंकि उसकी जगह तो सोंगी आई थी ना। ये सुन के और टाइम देख के सोचती रहती है। वहाँ सोंगी स्टेज पे गंदी सी एक्टिंग करती रहती है जिससे उसके सारे मेंबर गुस्सा करते हैं। फिर वो देखती है कि Inspector koo उसका वीडियो निकालती रहती है। सोंगी अपना पैर उठाती है तो Inspector koo गौर से देखती है, क्योंकि उसे सेंटा ने बताया था कि बिल्डिंग से गिरते टाइम उसके सीधे पैर में चोट लगी है। फिर वो सोंगी के पास जाती है और उसे पूछती है क्या तुम्हारा कोई दोस्त नहीं है? तुम यूएसए में पढ़ी थी ना, तो न्यूज़ वाले कार्टून तो देखी होगी, कल रात कहाँ थी तुम? पर वो किसी भी सवाल का जवाब नहीं देती है, बस घुमाती रहती है। तो Inspector koo उसे बोलती है कि जवाब देने, तो वो पैर पे खड़े हो जाती है और स्टेज से कूदी मारती है। Inspector koo शौक हो जाती है कि उसका पैर तो एकदम ठीक है। फिर वो बोलती है कि नहीं, कोई दोस्त नहीं है मेरा, मैं उस कार्टून के बारे में नहीं जानती, और कल रिहर्सल कर रही थी मैं। फिर उसे वो खींचते हुए सनसेट दिखाने जाती है और बोलती है आंख बंद करके बस फील करके देखो। Inspector koo करती है तो उसे अच्छा लगता है, तो उस पे से शक हटा के वो चली जाती है। फिर सोंगी जल्दी से दवा खाती है उसके पैर दर्द का, क्योंकि उस वक्त से वो स्ट्रांग बनने की कोशिश कर रही थी। वहाँ गिंगसी और सेंटा दोनों वो डॉल के बारे में पता करने जाते हैं, बट वो बोलता है कि नॉर्मल डॉल है, कुछ स्पेशल नहीं है। तो वो ऑफिस में बताता रहता है, बट हमेशा की तरह उसकी बात कोई नहीं सुनता। नेजी फ़ोन पे बात करके चली जाती है। वहाँ Inspector koo एक रेस्टोरेंट में बैठ के नहीं मतलब लेट के बोलती रहती है कि कैसे रह पाऊंगी इतना शक करके। तभी एक बच्ची आती है और बोलती है मेरी बहन गुम हो गई है, अपना मोबाइल दीजिए ना। तो वो बोलती कि क्या करोगी, नंबर याद है, इतने सारे लोग हैं तो मैं ही क्यों। तभी उसकी बहन आ जाती है। Inspector koo इस बेचारी बच्ची पे भी शक कर रही थी। फिर उसे कॉल आता है किम ग्यून की वाइफ का, जिसका नाम यूनजे रहता है। वो बोलती है कि मुझे भी हेल्प करने के लिए बोले हैं, और वही मैसेज कि अब तुम्हारी बारी है और डॉल रखा होता है। फिर ऑफिस में इंस्पेक्टर बताती रहती है। तभी भागते हुए नेजी आती है और मोबाइल चलाती रहती है। तो Inspector koo बोलती है कि कहाँ थी तुम और किसको फ़ोन कर रही हो। फिर सबसे मोबाइल ले लेती है और बोलती है कि ज़्यादा चौकन्ना रहना होगा। नेजी से भी फ़ोन मांगती है तो वो बट नहीं देती है। तभी उसको उसके डैडी का कॉल आता रहता है। Inspector koo इतनी शक्की इंसान रहती है कि अपनी टीम मेंबर अपनी दोस्त नेजी पे भी शक करती रहती है। ये सब सुन के नेजी को बहुत दुख होता है। नाजी बोलती है कि अगर यूनजी वहाँ जाएगी तो हो सकता है कोई और मरने वाला हो, हमें अपने लोग को वहाँ रखना होगा सुरक्षा के लिए। तो Inspector koo बोलती है कि अगर के को मालूम पड़ा तो उसकी जान खतरे में भी हो सकती है। तो नेजी बोलती है तुम्हें सिर्फ के से मतलब है ना, भले कोई मर जाए, अभी भी सब पे शक करती हो पहले के जैसे। फिर पहले का दिखाता है जहाँ Inspector koo अपने ही हस्बैंड से पूछताछ कर रही है। फिर उसके फ्यूनरल पर रोती रहती है। Inspector koo बोलती है मैंने ही मारी हूँ अपने हस्बैंड को, जिस पे वो भरोसा करता था वही उस पर शक करने लगी थी। तो नहजी बोलती है अफसोस होता है मिस्टर जंग के लिए। मिस्टर जंग मतलब उसके ही हस्बैंड।
तो Inspector koo बोलती है कि मेरे हस्बैंड से क्लोज थी तुम। नेजी भड़क जाती है और बोलती है कि मेरे से ज़्यादा तुम्हारी कोई फिक्र नहीं करता होगा, बोल के चली जाती है। वहाँ केन वॉक मतलब सोंगी का पार्टनर अपने दोस्त के साथ रहता है, तो सोंगी उसे कॉल करती रहती है बट वो उसका फ़ोन नहीं उठाता। फिर वो दोनों बात करते रहते हैं। केन वॉक बताता है कि हम लोग वहाँ रहते थे जब तक मेरे डैडी स्कूल जेनिटर के में काम करते थे, उसके बाद हम लोग शिफ्ट हो गए थे। तभी फिर कॉल आता है सोंगी का, वो जब नहीं उठाता तो व्हील चेयर पे बैठ के उसके दोस्त को धक्का दे देती है। केन वॉक ये सब देख के डर जाता है। सोंगी उसे बोलती कि फ़ोन नहीं उठाओगे? वो डर के जाता है वहाँ से। फिर सोंगी कॉल करके बोलती है अब से फ़ोन उठाना, मुझे अकेला महसूस मत करवाना। वहाँ नेजी की बेटी जो बीमार थी उसको चीफ यंग स्पेशल रूम में एडमिट करवा देती है। फिर नेजी और Inspector koo बात करते हैं कल के प्लान के बारे में। कल का शुरुआत होता है। यूनजी को वो लोग एक ट्रैकर और माइक दे देते हैं कि उसकी लोकेशन पता कर सके। वो चलती रहती है, उसका पीछा Inspector koo और सेंटा करते हैं। यूनजे मेट्रो में चढ़ती है, वो लोग रोड से पीछा करते हैं। फिर सुनते हैं कि एक लेडी ट्रेन में से उसको बोल रही है कि साथ में उतरने स्टेशन पे, फिर उसे साथ में ले जाती रहती है। फिर दोनों अलग हो जाते हैं तो सेंटा उस लेडी का पीछा करता है और Inspector koo यूनजी का। फिर देखती है कि यूनजी एक बैग में से फ़ोन उठाती है और उसमें कुछ पढ़ के वो माइक और ट्रैकर निकाल के उसमें रख देती है और बैग में से पानी की बोतल निकाल के जाती रहती है। Inspector koo बोलती है कि ज़रूर पानी में कुछ मिला होगा पिछली बार की तरह। फिर सेंटा से पूछती कि तुम किधर हो? वो ओल्ड लेडी का पीछा करके आसमानी झूले में चढ़ जाता है। उसकी फटती रहती है बट तभी वो चढ़ जाता है। उसका झूला बीच में रुक जाता है। फिर वो देखता है कि ओल्ड लेडी चॉकलेट खा रही है, मतलब ओल्ड लेडी का पीछा करना फालतू था। वहाँ यूनजे पानी एक पूल जैसा रहता है उसमें मिला देती है। बच्चे वहाँ सब खेलते रहते हैं। ये देख के Inspector koo भाग के आती है और सारे बच्चों को भगाती रहती है डर के मारे। यूनजे वही पानी उसके सामने पीती है। फिर Inspector koo उसके मोबाइल में देखती है जिसमें लिखा होता है कोई मरने वाला नहीं है। वो समझ जाती है कि के ने उल्लू बनाई है और बोलती है कि के ऐसा बेफालतू काम क्यों करेगी। तो नहजी और किंगसुक बोलते रहते हैं। फिर देखते हैं कि उनकी आवाज़ चेंज हो गई है। फिर वो लोग बाहर जाने की कोशिश करते हैं बट ना दरवाज़ा खुलता है और ना ही खिड़की। वो लोग का उसमें दम घुटने लगता है और दोनों बेहोश हो जाते हैं। Inspector koo जब वहाँ जाके देखती है तो कार वहाँ से गायब हो जाती है। वो बोलती है कि यूनजे के हाथ किसी को मरवाना नहीं था, बल्कि मुझे चेतावनी दे रही थी कि उसके पीछे नहीं भागूं, नहीं तो मेरे अपने को कुछ कर देगी। वहाँ जब गिंगसुंग और नजी को होश आता है तो दोनों देखते हैं कि एकदम अंधेरा है। फिर वो लोग जब निकल के देखते हैं कि एक कंटेनर में बंद है जिसका ना कोई बाहर जाने का रास्ता मिलता है। Inspector koo वो लोग को कॉल करती है तो नहजी बोलती है बंद है एक कंटेनर में और ऊपर से पानी का लेवल भी बढ़ रहा है। फिर सेंटा और Inspector koo दोनों स्कूटी पे बैठ के जाते हैं और ये सब देख के सोंगी मजा लेती रहती है। तभी एक आदमी आता है, उसे चिड़िया पक्षियों की बातें करके परेशान करता है और उसे एक पैकेट दे के चला जाता है। थोड़ी देर बाद फिर पुलिस आके उसे वही पैकेट मांगते हैं जिसमें ड्रग मिलता है, तो पुलिस लोग उसे लेके जाते हैं। वहाँ कुछ ओल्ड मैन लोग देखते रहते हैं उसे।
वो आदमी को किन वो पैसा दिया रहता है सोंगी को फंसाने के लिए। वहाँ सोंगी को जेल में रख देते हैं। उसको इस बात का अफसोस रहता है कि वो ये लोग को तड़पते हुए नहीं देख पाएगी। वहाँ इंस्पेक्टर को ढूंढती ही रहती है और वो लोग पानी में डूबते रहते हैं। लास्ट एपिसोड में देखे थे के मतलब सोंगी सबको बेवकूफ़ बनाती है। फिर नेहजी और गिंगसू एक कंटेनर में फंस जाते हैं और इंस्पेक्टर को सेंटा के साथ ढूंढती रहती है। फिर ढूंढते ढूंढते वो लोग ढूंढ लेते हैं कि जिसमें गिंगसू ठीक रहता है बट नेहजी की हालत बहुत सीरियस रहती है। फिर वो लोग को हॉस्पिटल ले जाते हैं। इंस्पेक्टर को गिंगसू से पूछती है, क्या तुमने केक को देखे, कुछ याद है क्या? वो बताता है कि अचानक आवाज़ चेंज हो गई थी, फिर हम लोग बेहोश हो गए थे, फिर जब होश आया तो बॉक्स में थे। इंस्पेक्टर को उसकी पीठ देखती है कि पूरा जला जैसा होता है। इंस्पेक्टर को बोलती एक ही काफ़ी होगा दो को उठाने के लिए, ज़रूर ऐसे लेके गया होगा। कुछ सोच के वहाँ से जाती है और इधर आके पूछती है, वो सीसीटीवी दिखाता है। फिर देखते हैं कि एक आदमी कोट पहना है, उसका ओनर बोलता है इसने रिटर्न नहीं किया है मिनी ट्रैक्टर। फिर देखती है तो वो ऐसा करती है हाथ से। इंस्पेक्टर को बोलती है ऐसा करते हुए देखी हूँ कहीं। फिर उसके ऑनर को मैसेज आता है कि मिनी ट्रैक्टर इधर है, तो वो लोग उधर जाते हैं। इंस्पेक्टर को उधर एक लेडी से पूछती है ये कौन रखा है पता है क्या? तो वो बोलती है ये यहाँ रख के वो वॉशरूम चला गया था। इंस्पेक्टर को और सेंटा दोनों वॉशरूम के बाजू वाले डस्टबिन में ढूंढते हैं। तभी इंस्पेक्टर को सुनती है कुछ ओल्ड मैन लोग बोलते रहते हैं। इंस्पेक्टर को वो लोग से जाके पूछती है, वो लोग बोलते हैं कि कल एक औरत मैन वॉशरूम से बाहर निकली थी, ये देख के तो हमारे होश उड़ गए थे। फिर वही औरत को पुलिस लेके चली गई थी, शायद कुछ ड्रग का था। इंस्पेक्टर को वो लोग को सोंगी की फोटो दिखाती है और पूछती यही थी क्या? वो लोग बोलते हाँ यही थी। वहाँ सेंटा को डस्टबिन में से मास्क मिलता है। इंस्पेक्टर को याद आ जाता है कि वैसे हाथ का करना सोंगी ही करती थी। फिर वो बोलती उसे सब पता था तब भी मेरे सामने आई, वो लोग को ऐसे ही मार रही है जैसे मैंने उसे बोली थी। वहाँ सोंगी जेल में लेटी रहती है। तभी केनवॉक आके उसे बोलता है अगर जेल में हो तो पछतावा कर लो थोड़ा। वहाँ नाजी से मिलने गिंगसू जाता है। तभी इंस्पेक्टर को कॉल करके बोलती है काम करो कुछ। वो इतना डर जाता है कि टेलीफोन लेके ही भागता है। इंस्पेक्टर को उसे बोलती है सोंगी जो ड्रामा क्लब में काम करती थी उसकी आंट हमारे कंपनी में काम करती, जो यूएसए में भी पढ़ी थी, जितनी इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हो निकालो। वहाँ सोंगी पुलिस स्टेशन में अपनी सफाई देती रहती है। उसे पूछते हैं किसको बुलाए, तो वो बोलती मेरी आंट को। फिर पूछते हैं क्या तुम्हारे पेरेंट्स मर गए हैं? फिर दिखाता है एक जंगल जिसमें उसके पेरेंट्स लड़ते रहते हैं। फिर दोनों अपनी बेटी को कार में छोड़ के चले जाते हैं। फिर थोड़ी देर बाद वो जंगल में जाती है। फिर सारी पुलिस लोग आके जंगल ढूंढते हैं बट वो नहीं मिलती। फिर एक हफ्ते बाद वो मिलती है। ये सब उसकी आंट साइक्रेटिस्ट को बताती रहती है। वो देखती है उसने फोटो में किसी का चेहरा पूरा दागी है। फिर पूछती है मैं सुनी वो आग से खेली। उसकी आंट बोलती है हाँ बट कुछ हुआ नहीं है। फिर दिखाता है एक बाप अपने बेटे का कुत्ता मार देता है और वो रोता रहता है और ये सब सोंगी देखती रहती है। फिर उसकी आंट से पूछती है कि क्यों रो रहा है, तो वो बोलती है उसके फादर ने कुछ बुरा किया है इसलिए दुखी है वो, और उसे वहाँ से ले जाती है।
फिर उसी बाप के घर में आग से वो खेलती रहती है। डॉक्टर जब उसे पूछती है कि तुम्हें बुरे लोग को देख के कैसा लगता है तो वो बोलती है कि अंधेरा, और उसे परछाई दिखती रहती है। तभी उसकी आंट आ जाती है। इंस्पेक्टर को पुलिस जाके उसे ढूंढती है, बट उसे पता चलता है कि वो पहले ही चली गई है। सोंगी पुलिस स्टेशन से निकलने के बाद सीधा जाती है केनवॉक के ऑफिस। वो ऑफिस में बैठ के देख लेता है, फिर देखता है कि इंस्पेक्टर को पुलिस स्टेशन पहुंची है, मतलब वो सब जान गई है। फिर दिखाता है स्कूल टाइम का जेनिटर हॉस्पिटल में एडमिट है। उधर का डॉक्टर इंस्पेक्टर को बता रहा है कि उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। तभी केनवॉक जेनिटर के पास जाता है और बोलता है मर क्यों नहीं जाते हो, मॉम सुकून से तो रहेगी। उसे मारने जाता है बट नहीं मार पाता है। तभी पर्दे में से सोंगी निकल के बोलती है तुम नहीं मार पा रहे तो मैं मार दूं क्या? तो वो बोलता कर सकती हो। फिर सोंगी जेनिटर को उसके बेटे के सामने ही मारती है। फिर अगले दिन वो सोंगी का पीछा करता है। सोंगी पूछती क्यों कर रहे हो पीछा? तो वो बोलता है मैं मदद करूंगा तुम्हारी। वो बोलती मैं अकेले ही काफ़ी हूँ। फिर वो पिन देता है और बोलता है हॉस्पिटल के रूम में से मिला है, ये सबूत हो सकता है, तुम जो कर रही हो बहुत सही है, इसलिए मैं तुम्हारी मदद करूंगा सब साफ करने में। सोंगी उसे बोलती है पीछे मत हटना। यहाँ केनवोक सोंगी से मिलता है। वो बहुत गुस्से में रहती है क्योंकि केनवोक ने उसे ड्रग के मामले में फंसाया था। केनवोक उसे बताता है कि इंस्पेक्टर को सब मालूम पड़ गया है, वो पुलिस स्टेशन भी गई थी, अब सबको मालूम पड़ जाएगा, हम जेल चले जाएंगे। सोंगी उसका चेन निकाल के बोलती है तुम्हारे लवर को भी मालूम पड़ जाएगा ना, और उसका चेन पकड़ के उसे खींचती है और बोलती है अभी तुम्हारे पास कोई है इसलिए मुझे फंसा रहे हो, और उसका चेन तोड़ देती है और उसे बोलती है कॉल करूँगी उठाना ज़रूर। वहाँ सोंगी की आंट टेंशन में रहती है तो उसकी साइकियाट्रिक डॉक्टर से पूछती है क्या सोंगी सही में ठीक है ना? तो वो बोलती कि हाँ अभी सही है वो। वहाँ इंस्पेक्टर को सोंगी के घर जाती है, टेप लगा के उसका पासपोर्ट देख लेती है। फिर वो लोग अंदर जाते हैं। सेंटा पूछता है क्या ढूंढ रहे हैं? तो इंस्पेक्टर को बोलती है कुछ चीज़ें सिर्फ हमें ही समझेगी। वहाँ के परफ्यूम से सेंटा को पार्किंग लॉट का याद आता है। फिर उसके डेस्क पे पैर दर्द की दवा रहती है। ढूंढते ढूंढते इंस्पेक्टर को कोई एक बॉक्स मिलता है जिसमें वही डॉल रहता है। वहाँ से सोंगी की आंट आती है, ये लोग छुप जाते हैं। उसकी आंट किचन के डब्बे में चेक करती रहती है कि ड्रग तो नहीं है, बट उसे नहीं मिलता है। फिर तभी बाहर देखती है कि दो शूज़ रखे हैं। वो डर के पुलिस को कॉल करती है और बोलने ही जाती है कि कोई मेरे घर में घुस गया है। तभी इंस्पेक्टर को अचानक से आ जाती है, वो डर के चिल्लाने लगती है। सेंटा उसे पानी देता है तो उसे देख के वो पानी फेंक देती है। सेंटा साफ करता रहता है और यहाँ इंस्पेक्टर को बताती है कि ये सोंगी का बॉयफ्रेंड है, उसने ही हम लोग को बुलाई थी डिनर के लिए, मैंने ये लोग को मिलाई हूँ ना इसलिए मुझे भी बुलाई है। उसकी आंट बोलती है मुझे तो नहीं बताई। इंस्पेक्टर को उसे पूछती है कि अपनी फेवरेट जगह पे गई है क्या? तो उसकी आंट फोटो देखती रहती है। तभी उसकी आंट को कॉल आता है कि उसकी मॉम बीमार पड़ गई है। वो बहुत रोती रहती है और चली जाती है। इंस्पेक्टर को गिंसू को कॉल करके बोलती है कि पता करो हैन रिवर के पास सोंगी या उसके आंट के नाम पे कोई कंटेनर है क्या। वो बोलता है एनर्जी को होश आ गया है। तो वो उधर जाके उसे सब बताती है कि के शायद कोरिया छोड़ के जाएगी। तो वो बोलती है चीवियों को कॉल करके बताई क्या।
उनके साथ ही पकड़ना होगा एयरपोर्ट पे ही। Inspector koo बोलती है कि तुम ही बता देना कॉल करके, लीडर का काम होता है ये सब। और स्कार्फ देती है कि कोई उसका जख्म ना देख सके। वहाँ चीफ योंग टेंपल में रहती है, तभी उसका बड़ा बेटा सेंगटे और छोटा बेटा हैंगटे आता है। हालचाल पूछ के छोटा बेटा चला जाता है। चीफ योंग अपने बड़े बेटे सेंगटे के साथ मोंग के पास जाती है, उसे राय लेती है क्योंकि सेंगटे इलेक्शन में खड़े होने वाला था। मोंग को कोदम नाम के बंदे का फोटो दिखाती है जो सीईओ रहता है आईटी कंपनी का। उसे देख के मोंग बोलता है इसके बारे में जो दुनिया को पता है वो तो बस थोड़ा है। तभी कॉल की आवाज़ आती है, उसका सेक्रेटरी ढूंढ के उठाता है। वहाँ सोंगी अपना बैग पैक कर लेती है। चीफ यंग अपने आदमी हर जगह बैठाती है और खुद भी एयरपोर्ट जाती है। एयरपोर्ट के बाहर ये दोनों वेट करते रहते हैं। सीसीटीवी रूम में नेहजी सबको बताती रहती है। तभी चीफ यंग उधर आती है और नेहजी को बोलती है सही से ढूंढने। नेहजी पूछती है उसे पकड़ने के बाद क्या करोगी, बट वो बोलती है पहले पकड़ो फिर बात करेंगे। वहाँ उसकी आंट चेकआउट करती है बट सोंगी का पता नहीं रहता है। Inspector koo कार से देखती है कि कहीं दिख जाए, बट उसे एक लड़की के बैग में बोर्ड दिखता है और बस में हैंड रिवर का एडवर्टाइजमेंट दिखता है। तो गेंगसुक से पूछती है जो ढूंढने बोली थी वो ढूंढे क्या? वो बोलता है कंटेनर नंबर 52 उसके नाम पे है। फिर अनाउंस होता रहता है कि फ्लाइट उड़ने वाली है, पैसेंजर जल्दी आ जाए। सोंगी की आंट उसे फ़ोन ट्राई करती रहती है बट नहीं लगता। तभी सेक्रेटरी बताता है कि उसका फ़ोन ऑन आ रहा है, वो एयरपोर्ट पे पहुंच गई है, बट सब लोग को वो नहीं दिखती है। वहाँ फ़ोन ट्राई कर करके वो उठाती है और बोलती है मैं सो गई थी इसलिए आप जाओ, मैं दूसरी फ़्लाइट से आती हूँ। वहाँ सोंगी का बैग एक लड़की ली थी, सोंगी उसे कॉल करी थी और वो सोंगी के मोबाइल से बात करवाती है। उसकी आंट फ्लाइट के लिए चली जाती है और वो लड़की उसके मोबाइल को डस्टबिन में फेंक देती है। सब गुस्से में रहते हैं। चीफ यंग नहजी का गला दबा के बोलती है अच्छे से काम करो और चली जाती है। वहाँ एयरपोर्ट में सब लोग जाने लगते हैं। वहाँ का सीसीटीवी देख के के वंग शॉक हो जाता है कि इतने लोग थे उसे पकड़ने के लिए। ये सुन के सोंगी खुश हो जाती है और बोलती है इतनी इंपॉर्टेंट हूँ मैं। फिर बैग लेके जाती रहती है, देख के छुप जाती है क्योंकि वहाँ पर Inspector koo देखती रहती है कि कोई है तो नहीं अंदर। तभी वो बाहर की तरफ झांकती है और Inspector koo उसे देख लेती है। लास्ट एपिसोड में देखे थे Inspector koo सेंटा के साथ एयरपोर्ट के बाहर सोंगी का इंतजार करती है। फिर गेंगसू बताता है कि 52 कंटेनर नंबर सोंगी के नाम पे है। ये सुन के Inspector koo वहाँ से जाती है और उधर जाके ढूंढती है। फिर सोंगी के कंटेनर में जाके सोंगी को देख लेती है। सोंगी उसे देख के स्माइल देती है और जल्दी अंदर से दरवाज़ा पकड़ती है एंड Inspector koo बाहर से खोलने की कोशिश करती है। वो बोलती है दरवाज़ा खोलो, सीरियल किलर को पकड़ना है। सोंगी बोलती है इधर सीरियल किलर है क्या, डर लग रहा है। Inspector koo बोलती है एक्टिंग छोड़ो और खोलो। सोंगी बोलती है फिर तो तुम्हें भी मारना होगा और दरवाज़ा छोड़ के Inspector koo मार नहीं जाती है। वो डर के दरवाज़ा बंद कर देती है। अभी सोंगी दरवाज़ा खोलना चाहती है और बाहर से Inspector koo दरवाज़ा बंद ही रखना चाहती है। वो बोलती है तुम बहुत जवान हो और फुर्ती भी है, रुको पुलिस को बुलाती हूँ। सोंगी धक्का मार के खोल देती है और फिर दोनों लड़ते रहते हैं। लड़ते लड़ते Inspector koo उसे हथकड़ी लगा देती है और दूसरा अपने हाथ पे लगाती है कि सोंगी कहीं भाग ना पाए।
और चाबी उसके सामने खा लेती है। सोंगी उसे मारने ही जाती है तो इंस्पेक्टर को बोलती, तुम मुझे नहीं मार सकती, तुम सिर्फ वो लोग को मारती हो जो कुछ किए रहते हैं। तो सोंगी बोलती, सही बोली, ठीक है, फिर मैं तुम्हें मारूंगी नहीं, बस एक हाथ काट देती हूँ, यहीं कहीं होगा चाकू, हाँ ये रहा। और मारने ही जाती है तभी सेंटा उस पर जाला फेंकता है और डर के भाग जाता है। सोंगी जाले में से निकल के क्लिप से हथकड़ी खोल के भाग जाती है। इंस्पेक्टर को सेंटा को चिल्लाती है कि पहले पुलिस को बुलाना चाहिए था ना, क्या तुम उसकी भागने में मदद कर रहे थे? वो बोलता नहीं। फिर सब लोग उसके घर में देखते रहते हैं, तभी डिलीवरी आती है, उसमें देखते हैं कि स्टोरी बुक है। इंस्पेक्टर को सोचती है कि क्या मतलब होगा ये सब स्टोरी बुक का। फिर कुछ दिन तक इंस्पेक्टर को वो बुक सब पढ़ती रहती है और नहाती तक नहीं है, क्योंकि उसे वो बुक सब में गड़बड़ लगता है, क्योंकि उसने अपने घर में नहीं कंटेनर में जो छुपाई थी। तभी दो पुलिस वाले आते हैं, उसको बोलते हैं कि एक न्यूज़पेपर वाले ने ये कन्फेशन लेटर भेजा है। इंस्पेक्टर को वो पढ़ती है जिसमें लिखा होता है कि इंस्पेक्टर को नहीं, मिस्टर जंग मतलब उसके हस्बैंड का मर्डर की है, उन्हें सुसाइड नहीं किए हैं। इंस्पेक्टर को बोलती है मेरी हैंडराइटिंग नहीं है। फिर सोंगी के बारे में सोच के बोलती जल्दी ढूंढना होगा उसे। फिर पुलिस वाले उसे पूछते हैं कि जिस दिन मिस्टर जंग मरे थे उस दिन एक्चुअली हुआ क्या था, तुम उस दिन क्या कर रही थी? वो बोलती है मैं सबूत ढूंढ रही थी कि साबित कर सकूं कि वो बुरा आदमी है, बट ढूंढ नहीं पाई। फिर मालूम पड़ा कि उसने सुसाइड कर लिया है और कोई सुसाइड नोट भी नहीं था, बट उसके पास मोटिव था कि वो जिसे प्यार करता था वो उस पर भरोसा नहीं करके इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। बोलते बोलते बेहोश हो जाती है। फिर स्कूल टाइम का दिखाता है जहाँ सोंगी ड्रामा करती रहती है, जिसमें वो किसी को मारती है कुछ पिला के, और ये ड्रामा इंस्पेक्टर को अपने हस्बैंड के साथ देखती रहती है। फिर जब इंस्पेक्टर को, को होश आता है तो सोंगी के कंटेनर में जाके स्टोरी बुक सब पढ़ती है, तो उसे समझना लगता है कि जेनिटा का मर्डर, किम ग्यून का मर्डर, वो लड़के का मर्डर सब उसने बुक से पढ़ के ही की है। मतलब हर मर्डर पे एक बुक है, इसलिए जो पार्सल वाली बुक आई थी जॉन ऑफ आर्क की, उसमें लिखा होगा कि वो अगला मर्डर कैसे करेगी। मगर सवाल ये बनता है कि किसको मारेगी वो। तभी सेंटा आगे उसे ले जाता है और बोलता है नहाने। वहाँ एक आदमी दिखाता है जिसको के ने वो डॉल और फ्लाइट की टिकट भेजी है, जिसे देख के वो बहुत खुश हो जाता है। फिर सब लोग ऑफिस में सोचते रहते हैं कि कौन होगा अगला टारगेट। फिर इंस्पेक्टर को गैंगस्टर को जाके बोलती है कि तुम बताओ तुम्हें क्या लगता है कौन होगा टारगेट। वो भाषण देना शुरू करता है, यहाँ सब लोग को बोर होता है। तभी सेंटा नेट पे वो डॉल ढूंढता है, फिर देखता है कि किसी ने वो डॉल रखा है। फिर वो लोग उसकी प्रोफाइल देखते हैं, जहाँ से वो लोग को मालूम पड़ता है कि बेचारा बहुत प्रॉब्लम में था। उसका नाम सुयोंग रहता है और वो वही आदमी रहता है जिसको के ने फ्लाइट की टिकट भेजी थी। उधर से वो लोग को कोदाम मिलता है। अगले दिन गिंसू और सेंटा गुंडा बन के जाते हैं उसके ऑफिस और सुयोंग को ढूंढते हैं कि कहाँ है वो, मेरा पैसा लेके भागा है, और अपना सर पटकता है। वहाँ इंस्पेक्टर को पेस्ट कंट्रोल वाली बन के आती है और कंपनी के एम्प्लॉय की फ़ोटो देखती है कि कुछ लोगों के फ़ोटो पे लोगों ने लिखा हुआ है। वहाँ कंपनी के लोग वो लोग को बताते हैं कि इधर भी बहुत परेशान करता था, कंपनी के सामान गैर कानूनी बेचता था।
बट हमारे बॉस मतलब कोदाम बहुत अच्छे हैं, हमेशा माफ़ करते थे और चांस देते थे। फिर वीडियो दिखाती है उस टाइम का जिसमें वो टेबल पे खड़ा होकर सबसे माफ़ी मांग रहा है और सब उस पर हंसते हैं। मतलब कोदाम सबके पीछे उसकी रैगिंग करता था और सबके सामने अच्छा बनता है। फिर वो लोग को एक लड़की सोयुंग का सामान ला के देती है और बोलती है, इसे बेच के जितना मिलता है ले लो। वहाँ नाजी न्यूज़ देखती रहती है कि कोदाम वो लड़की का केस लड़ रहा है जिसका वीडियो वो लड़के ने वायरल किया था। तभी सब लोग आते हैं, इंस्पेक्टर को बोलती है चलो कोदाम से बात करते हैं, जानते हैं कि वो भी सुयुंग को तंग करता था क्या। गिंगसू उसका सामान खोल के देखता है कि एक प्लांट रहता है। सेंटा उससे पानी डालता है बट पानी गिर जाता है। इंस्पेक्टर को बोलती दिख नहीं रहा है, नकली प्लांट है, और प्लांट निकालती है। फिर देखते हैं कि उसमें पेन ड्राइव निकलता है। फिर नेजी और इंस्पेक्टर को दोनों जाते हैं कोदाम से मिलने। वो लोग का सिक्योरिटी चेक होता है जिसमें से दो बॉटल विस्की निकलती है इंस्पेक्टर को के पास से। वहाँ ये दोनों देखते रहते हैं कि पेन ड्राइव में है क्या, बट कुछ नहीं मिलता। सेंटा उसे स्टार्टअप डिस्क करके यूज़ करता है तो दिखता है कि फाइल अपलोड हो रही है। वहाँ वो लोग कोदाम के पास जाके मिलते हैं। कोदाम लॉयर भी रहता है, इसलिए उसे जाके बोलते हैं केस के बारे में कि एक एम्प्लॉय को उसका बॉस बहुत तंग करता है, उसे घंटों टेबल पे खड़ा करवाता है और लोगों को बोलता है उस पर हंसने। वो बड़ा शांति से जवाब देता है कि कंपनी में ये सब नहीं होना चाहिए, सबको एक समान समझना चाहिए। फिर वो लोग को वो अपना पर्सनल नंबर देता है और बोलता है उसको देना मेरा नंबर, मैं मदद करूँगा उसकी, क्योंकि मैं उसकी दर्द की पुकार सुन सकता हूँ। फिर वो लोग बाहर आते हैं। नाजी बोलती है देखा कि कितना परफेक्ट जवाब दिया है, कोई बोल ही नहीं सकता कि उसने किसी को परेशान किया होगा। नाजी चली जाती है और इंस्पेक्टर को गिनती करके उसके ऑफिस जाती है बहाने से और देखती है कि उसके पैंट पे टिश्यू का टुकड़ा है। वो नाजी को बोलती है कोदाम जैसे लोग अपना गुस्सा उसी टाइम नहीं दिखाते हैं। कहता है कोदाम वो लोग को बाहर भेजने के बाद गुस्से में कांच पे अपना हाथ मार रहा था। वहाँ नीचे कोई वो लोग को रिकॉर्ड करता है। फिर गिंसू वो लोग को बताता है कि वो पेन ड्राइव की वजह से कुछ फाइल माइक्रोनेट पे अपलोड हो गई है। फिर देखते हैं कि कोई रिकॉर्ड कर रहा है तो गिंगसू बोलता है कौन भेजा है तुझे। तभी इंस्पेक्टर को बोलती सेम सी, मैं आपकी सब्सक्राइबर हूँ। फिर वो लोग उसके वैन में जाते हैं। वहाँ वो बताता है कि कोदाम दोगला है, उसको मैंने एलियन से बात करते हुए सुना हूँ। इंस्पेक्टर को बोलती है फुटेज दिखाने, तो वो दिखाता है। वो देख के वो समझ जाती है कि कोड लैंग्वेज में बात कर रहा है, जिसका मतलब होता है कि वीडियो अपलोड कर दो मेन पेज पे। फिर वो लोग को समझता है कि जो वीडियो सियुंग के पेनड्राइव में थी वो वीडियो वही लड़की का था जो वायरल हुआ था, जिसे कोदाम बार बार अपलोड करवाता था। इंसानियत नाम की चीज़ बिल्कुल नहीं थी इसमें। फिर नाजी जाके चिवयुंग को बताती है कि के का नेक्स्ट टारगेट कोदाम है। फिर उसे पूछती है कि क्या करोगे, बट वो फिर बोलती है कि उसे पकड़ने के बाद देखेंगे। एक सीरियल किलर घूम रहा है तो किसी को तो पकड़ना होगा। नाजी बोलती है हम लोग अपनी जान पे ये सब पता कर रहे हैं, इसलिए मुझे आपके बेटे के साथ काम करना है जब वो इलेक्शन जीत जाएगा।
बाकी सबको मैं देख लूँगी। वहाँ ये तीनों रेस्टोरेंट पे रहते हैं और कोदाम के बारे में सोचते रहते हैं। सेंटा बोलता है ऐसे जालिम लोग को तो मरने देना चाहिए। तभी नेजी आ जाती है और सबसे नजर छुपा के खाती है। फिर Inspector koo जाती है उसी लड़की से मिलने और उसे बोलती है लॉयर चेंज करने, कोदाम बहुत बुरा है। ये दोनों बात करते रहते हैं। देव उसका लवर उसे बोलता है कि चलो साथ में रहते हैं, बट केन वो हिचकिचाता है कि वो उस लायक है क्या, फिर उसको हाँ बोल देता है। फिर वो हर जगह सोंगी को ढूंढता है सीसीटीवी के हेल्प से, फिर उसे वो मिल जाती है। फिर उसे जाता है मिलने और बताती है कि ये सब एक लड़की ने दी है उसके भाई को मारने के बदले। केनवुक बताता है Inspector koo कोदाम पे नजर रख रही है, इसलिए ये आखिरी मर्डर परफेक्ट से करना होगा। सोंगी ये सुन के खुश हो जाती है और बोलती है फिर तो मजा आएगा उसे मार के, मैं भी यूएसए चली जाऊंगी अपने आंट के पास। वहाँ ऑफिस में Inspector koo कोदाम की छोटी से छोटी डिटेल निकाल के देखती रहती है। तभी प्रिंटर से आवाज़ आती है और एक प्रिंट पेपर निकलता है। सेंटा उसे देख के फेंक देता है। तभी Inspector koo मुड़ती है और बोलती है तुम्हें कैसे मारूं। वो डर जाता है जिससे उसके हाथ से कप गिर जाता है और उस पर लिखा होता है कि वो सेम स्कूल से है जिस स्कूल में सोंगी जाती थी।
एपिसोड की शुरुआत होती है सेंटा से, जो गाना गाता रहता है, मतलब वो गूंगा नहीं है, और एक एल्बम में Inspector koo की फोटो लगाता रहता है एंड बाजू में वही डॉल बनाने का सामान भी रहता है। फिर वो जाके Inspector koo की ड्रिंक में कुछ मिलाता है, वो नींद में ही उसको पीती है। वहाँ नेजी और गिंग्सू देखते हैं कि कोडाम अपने कंपनी जा रहा है और चारों तरफ से उसे ट्रक सुरक्षा दे रही है। फिर ये चारों सोचते रहते हैं कि कैसे मारेगी के। तभी देखते हैं कि कोडाम की कंपनी में एक फंक्शन होने वाला है। Inspector koo बोलती इसमें ही कुछ करेगी वो। फिर ये खबर वो लोग चीफ योंग को जाके देते हैं। वो बोलती है क्या कर सकते हैं, फंक्शन अगर कैंसिल भी कर देंगे तब भी के दूसरा चांस ढूंढ के मारेगी। Inspector koo बोलती है फंक्शन कैंसिल नहीं करेंगे बल्कि उसको ही रोकेंगे, उसको पकड़ने के लिए मैं स्टेज बनाऊंगी। फिर सिक्योरिटी किसी से बॉम्ब लेता है और कोडाम के कंपनी में रखता है। बॉम्ब फटने की वजह से सारे डर जाते हैं। कोडाम का सेक्रेटरी कोडाम को बोलता है कि फंक्शन को या तो कैंसिल कर देते हैं या फिर पोस्टपोन कर देते हैं। तभी कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आती है। कोडाम कॉल करके बोलता है कि इसको फायर करने। वो बेचारा माफ़ी मांगता है तो कोडाम उसे मारता है और बोलता है इतना सॉरी बोल रहे हो तो ये लेके जाके कुत्तों को खाना दो। वो जाके कुत्तों को खाना देता है और बहुत शुक्र मनाता है कि उसको एक दूसरा चांस दिया कोदाम ने। फिर उसको एक मैसेज आता है, देखता है कि उसको फायर कर दिए हैं, मतलब निकाल दिए हैं। फिर देखता है कि सारे कुत्ते मर गए हैं। कोदाम बोलता है बच्चे और कुत्ते चुप बैठे तो ही अच्छा लगता है ना। तभी कोई आके देखता है, कोडाम उसको बोलता है चुप रहना नहीं तो तुम्हारी वाइफ को टेंशन होगा, और एक्टिंग करता रहता है उसका कॉलर पकड़ के ऐसा कैसे कर सकते हो।
चीफ योंग कोडाम के कंपनी नई सेक्रेटरी टीम भेजती है। सब सोंगी देख लेती है, फिर उसके पास से एक डिलीवरी वाला ड्रिंक लेके कंपनी में जाता है और उसकी बाइक पे वही डॉल लटक रहा होता है। वहाँ ऑफिस में चारों डिस्कस करते हैं कोदाम के फंक्शन का। उसमें वो रोबोट का शो दिखाने वाला है। कोदाम जो है वो किसी को भी शो में नहीं आने देगा जब तक वो उसको भरोसेमंद न लगे। इंस्पेक्टर को सोंगी की आंट को बुलाएगी शो में जिसे सोंगी कुछ ना कर पाए। फिर चीफ योंग का सेक्रेटरी सोंगी की आंट से जाके मिलता है और उसके बारे में पूछता है, बट वो बोलती रहती है कि मुझे नहीं मालूम। तभी इंस्पेक्टर को आती है, फिर दोनों बात करने जाते हैं। इंस्पेक्टर को बोलती है तुम्हें भी शक था ना कि सोंगी कुछ तो कर रही है, उसने ही झूठा मैसेज दी तुम्हें कि तुम्हारी मॉम की तबीयत खराब है। वो बोलती रहती है कि कोई सबूत नहीं है कि उसने ही मैसेज दी है, झूठा इल्जाम मत लगाओ। इंस्पेक्टर को बोलती है वो लोगों को मार रही है, उसकी आंट गुस्से में मारती है और बोलती है ऐसा नहीं हो सकता। फिर इंस्पेक्टर को बोलती है कि हम सब यही चाहते हैं कि वो और कोई गलती ना करे। उसकी आंट बोलती है किसी को कुछ नहीं होगा क्योंकि वो मर्डरर नहीं है और ये मैं साबित करके रहूंगी। फिर दिखाता है जिसको कोदाम ने निकाल दिया था कुत्तों को मारने के लिए, वो एक बैट रख के जाता है जिसमें वो लोग को ब्लूप्रिंट मिलता है। फिर जहाँ शो होने वाला है वहाँ इंस्पेक्टर को और गिंगसू जाते हैं। फिर दोनों चुप करके बैठ जाते हैं। सोंगी जो वो लोग को सीसीटीवी में देख रही थी वो बोलती क्या कर रही है लोग, तभी सिग्नल नहीं मिलता क्योंकि वो लोग ने सिस्टम को रीसेट कर दिए थे। सोंगी बोलती क्या लगता है ये करके मुझे रोक पाएंगे। फिर एयरपोर्ट लगाती है। नहजी आके बोलती है कर दी रीसेट। फिर ये लोग चैन से बैठते हैं। वो लोग डिस्कस करने ही जाते हैं, तभी गेंसू बोलता है वो होल जैसा क्या है। फिर वो लोग वहां जाके देखते हैं। इंस्पेक्टर को बोलती है जरूर चूहा आया होगा यहाँ से। फिर वो लोग वो रास्ता बंद कर देते हैं। फिर दिखाता है उसके अंदर ट्रांसमीटर है जिससे सोंगी वो लोग की बातें सुन रही थी। वो बोलती है ज़्यादा चालाक हो गए। तभी केनवोक के घर देहू आता है। केनवोक सोंगी को छुपाता है। फिर देहू अंदर आता है खाना लेके। तभी सोंगी निकल के बोलती है हेलो मैं कजिन हूँ उसकी, मैं भी साथ में खाऊं क्या। देहू फ्रिज खोलने जाता है पानी के लिए, देखता है कि वाइन रखा है। सोंगी को बोलता है कब जाओगी, ये सब अच्छा नहीं है केनवोक के लिए। सोंगी बोलती है ओ कितना ख्याल रखता है तुम्हारा। केनवोक उसको चिल्लाता है, बोलता है जल्दी खा के जाओ। वहाँ ये लोग स्टेज का देखते हैं। इंस्पेक्टर को बोलती है सोंगी स्टोरी बुक में मारने का तरीका नहीं देखती बल्कि मोटिवेट हो सके इसलिए पढ़ती है। फिर देखते हैं ऊपर की लाइट बंद चालू हो रही है। वो बोलती है कि हो सकता है ये लाइट ऊपर से गिरे उसके सर पे। फिर गेंसू जाके वो लाइट ठीक करवाता है। इंस्पेक्टर को पूरा स्टेज पे चेक करती रहती है कि कुछ ऐसा जगह ना रहे जिसे के को मौका मिले। फिर वो लोग लास्ट में रोबोट को देखते हैं। इंस्पेक्टर को उसमें जाके बैठती है सीढ़ी की हेल्प से। इंस्पेक्टर को उस सीढ़ी पे चाकू से कर दी है तो उसमें चिंगारी निकलती है। वो बोलती है अगर ये सीढ़ी किसी मेटल के साथ कांटेक्ट में आई तो आग लगने के चांसेस है। गिंसू बोलता है कोदाम लगड़ते हुए थोड़ी ना चलेगा। इंस्पेक्टर को बोलती है उसकी अंगूठी जो वो कभी नहीं निकालता है उससे हो सकता है। फिर वो फंक्शन का दिन आता है। कोदाम उस रोबोट में बैठ के शोकेस करता है। वहाँ केनवोक वेटर को बेहोश करके उसके कपड़े पहन के जाता है और सब बताता रहता है सोंगी को जो रेस्टोरेंट में बैठ के सब देख रही थी।
फिर केनवक फ़ूड कार लेके जाता ही रहता है, तभी सेंटा उसे ले लेता है। तभी अनाउंस होता है कि स्पेशल गेस्ट आ रहे हैं और उसमें सोंगी की आंट भी रहती है। केनवक बटन क्लिक करके जाता रहता है, तभी सोंगी बोलती है, रोबोट के पास जाके दिखाओ। देखती है कि उसकी आंट है। वो बोलती है, जल्दी से उनको बाहर निकालो। तभी वही फूड कार में से छोटे छोटे रोबोट निकलते हैं। सब लोग जमा होकर देखने लगते हैं। वो छोटे रोबोट डांस कर करके चिंगारी निकालते हैं। केनवक जाके उसकी आंट को बोलता है कि जल्दी चलो, सोंगी ने भेजी है मुझे। वो बोलती, कहाँ है सोंगी, क्या वो कोदाम को मारने वाली है? तभी Inspector koo आती है और केनवक वहाँ से भागता है। इंस्पेक्टर को बोलती है सबको भागने। कोदाम वो रोबोट में से निकलता है। तभी उसमें आग लग जाती है और वो छोटे छोटे रोबोट से भी आग निकलने लगता है। सब लोग वहाँ से भागते हैं। Inspector koo केनवक का पीछा करती है। गिंसू उसे रोकने की कोशिश करता है बट कर नहीं पाता। Inspector koo बोलती है, सोंगी की आंट को संभालो जाके। उतने आग में कोदाम छुपके से सीक्रेट रास्ते से जाता है। उसकी आंट उसका पीछा करती है। गिंसू आके सेंटा को ले जाता है क्योंकि उसकी हालत बहुत खराब हो गई थी। यहाँ Inspector koo उसका पीछा करती है और उसे मारती भी है, बट वो बाइक लेके निकल जाता है। वो बाइक का नंबर बोलती रहती है बट वहाँ से नेजी नहीं सुनती। सोंगी भी भाग के जाती है अपनी आंट को बचाने। यहाँ कोदाम सीक्रेट रास्ते से जाता है, नाजी उसको मार के बेहोश कर देती है। फिर मिस्टर किम मतलब चीफ योंग का सिक्योरिटी को कॉल करके बोलती है कि आ जाने। एंड ये सब उसकी आंट देख लेती है। वो बोलती है, तुम लोग इसको मार के सोंगी पे इल्जाम लगा रहे थे ना? नाजी बोलती, नहीं हम लोग बस बचा रहे हैं, देखो जिंदा है अभी तक वो। उसकी आंट चेक करती है और पूछती कहाँ है सोंगी। वहाँ सोंगी मेन डोर पे देखती है सब आ रहे हैं बट उसकी आंट नहीं आ रही है। तो कोडाम के नंबर पे कॉल करती है, उसकी आंट उठाती है और उससे पूछती है कि किधर हो तुम, ठीक हो ना? सोंगी बोलती हिलना मत, मैं आ रही हूँ। तभी उसकी तरफ कार आती है और उसके हाथ से फोन गिर जाता है। उसकी आंट बाहर जाके देखती है, तभी उसको गोली मार देते हैं। Inspector koo आके उसकी आंट को उठाती रहती है। सोंगी आके देख के शौक हो जाती है। फिर केनवक आके उसे बाइक पे ले जाता है। वहाँ कोदाम को उठाते हैं। चीफ योंग वीडियो कॉल पे पूछती तो वो बोलता है अपने बेटे से कुछ ज्यादा ही प्यार करती हो, वो फाइल सिर्फ मैं ही देख सकता हूँ और वो मैं अपने कब्र तक ले जाऊंगा। तो वो बोलती है ठीक है तुम्हारी मर्जी। फिर उसको बेहोश करके कार में बैठाते हैं और एक्सीडेंट करवाते हैं कि एक्सीडेंट लगे। फिर उसको मिस्टर किम जला भी देता है। नोजी ये सब देख के बहुत शौक रहती है। सब न्यूज़ में कोदाम के बारे में आता रहता है और सोंगी बहुत गम में रहती है। क्या सोंगी चुप बैठेगी या फिर और मर्डर करते फिरेगी? नेक्स्ट एपिसोड में जरूर देखें।
लास्ट एपिसोड में देखे थे सोंगी की आंट को मार देते हैं। सोंगी उसी के गम में अपने आंट के साथ बिताए हुए पल याद करती है और आइसक्रीम खाती रहती है। वहाँ उसकी आंट का फ्यूनरल होता है। केनवक वो देख के सोंगी को कॉल करके बताता है कि बहुत कम लोग आए थे, तुम्हें भी आना चाहिए था। सोंगी बोलती है आइसक्रीम खा रही हूँ, पिघल रही है, फोन रखो, और आइसक्रीम खाती रहती है। वहाँ Inspector koo के घर में सेंटा रहता है। वो देखती है कि उसको बुखार है। यहाँ ये लोग कोदाम का फ्यूनरल रखते हैं।
एंड ये लोग एक्टिंग करते रहते हैं रोने की। नजी बोलती कौन सा अच्छा आदमी था। चीफ यांग बोलती जब सब लोग देख रहे हो तो संभाल के बोलना चाहिए, क्या आपने लोग को ठिकाने लगाई? वो बोलती कि हाँ, मतलब इंस्पेक्टर को आप अपना घर नहीं छोड़ेगी। वो पूछती दूसरी किधर है, मतलब के मिस्टर किम बोलता है कि जल्दी ही ढूंढ लेंगे उसे भी। वहाँ इंस्पेक्टर को सेंटा को पट्टी लगा के बुखार उतारती है उसका, फिर उसे कच्चा मैगी देती है, बोलती है खाओ। फिर बोलती है कि तुमने ही वो फूड ट्रॉली खींचे थे ना, मैं कैसे मान लूँ कि तुम उसके साथ नहीं हो? तुम्हारे मोबाइल में सिर्फ हम लोग का नंबर है और कोई नहीं है क्या? सब खत्म हो गया तो यहाँ क्या कर रहे हो, तुम में ही गड़बड़ लग रहा है। वो बोलता है मेरे साथ आओ। फिर उसे वो अपने घर ले जाता है। इंस्पेक्टर को अंदर जाके देखती है वही डॉल। फिर उसे पूछती है तो वो बोलता है कि मैं देखना चाहता था कि के इसको क्यों बनाती थी। तो इंस्पेक्टर को पूछती क्यों? वो बताता है कि इसको बनाने से शांति मिलती है किसी को मारने के बजाय। फिर इंस्पेक्टर को एल्बम देखती है जिसमें वो लोग की फोटो होती है। फिर लास्ट में देखती है कि उसके हस्बैंड की भी फोटो रहती है। वो बोलती है किसी चीज़ से तुम्हारे पास नहीं देख सकती कि तुम कैसे थे पहले, और यही गड़बड़ लग रहा है मुझे, इसलिए आपसे नहीं मिलेंगे, बोल के चली जाती है। वहाँ गिंग सिंह जाके देखता है कि सारे लोग ऑफिस साफ करके जा रहे हैं। नहजी बोलती है कि हमारी टीम बैन हो गई है। वो पूछता के को कौन पकड़ेगा? नहजी बोलती है हम लोग फेल हो गए हैं इसलिए अब कुछ नहीं कर सकते हैं। तभी दूसरी टीम वाला आता है, बोलता है कि मैं तुम दोनों को ले लूंगा। नहजी बोलती है इसका ख्याल रखना, मेरा टेंशन मत लो, मुझे ऑलरेडी जॉब मिली है। फिर कार्ड देती है जिसमें लिखा होता है कि वो अब वो एडवाइजर रहेगी सेंगटे की। वहाँ सोंगी एक रेस्टोरेंट में बैठ के खाती रहती है। फिर न्यूज़ देखती है कि नहजी का जो वुमेन के लिए कैंप रख रही है जो सेंगटे की तरफ से रहेगा। फिर देखती है कि एक माँ अपने बच्चे को चिल्ला रही है, फिर उसे चप्पल फेंकती है तो वो सोंगी की टेबल पे आ जाता है। रेस्टोरेंट ऑनर आके माफ़ी मांगती रहती है। फिर सोंगी उसका पीछा करती है और चप्पल उसके मुंह में ठूस के उसे नीचे की तरफ लटकाती है और उसे गिरा देती है और मुड़ के बोलती है ठीक है आंट, मैं सबको मार दूंगी जो जीने के हकदार नहीं है। फिर सोंगी हंस के भाग जाती है। गिंगसू अपने नए ऑफिस में जाता है, वहाँ टेबल के नीचे देखते हैं तो उसे किनवोक के हाथ का टैटू याद आता है। फिर वो जाता है इंस्पेक्टर को के घर पे, देखता है कि वो गेम खेलने में मशरूफ है। फिर इंस्पेक्टर को का गेम खेल के होता है तो उससे पूछती कि यहाँ क्यों आया है? वो बोलता है मैं सोंगी की आंट को बचा नहीं पाया इसलिए माफ़ी मांगने आया हूँ। इंस्पेक्टर को बोलती है और कुछ नहीं है तो जाओ। फिर वो टैटू का डिजाइन बताता है, वो देखती है और फिर अपनी ड्राइंग बताती है जो उसने केनवोक का बनाई थी। गिंगसू उसे देख के बोलता है कि हाँ यही था, मुझे समझ नहीं आ रहा दोनों कैसे मर गए, मैंने मेन एंट्रेंस का फुटेज भी चेक किया बट दोनों नहीं थे। इंस्पेक्टर को पूछती नजी आई थी क्या मेन एंट्रेंस से? वो उल्टा लटक के सोचता और बोलता नहीं आई थी वो मेन एंट्रेंस से। वहाँ केनवक और देहू जॉगिंग करते रहते हैं, तभी सोंगी आ जाती है। देहू पूछता ठीक हो ना, खून लगा है? केनवक डर जाता है और बोलता है कि संभाल के रहने का ना। केनवक देहू को बोलता है कि आगे जाने और सोंगी को उठा के ले जाता है। सोंगी को देख के देहू को याद आता है कि इसने ही व्हील चेयर से धक्का दी थी। केनवक उसे पूछता है साफ की हो ना मारने के बाद? वो बोलती है याद नहीं है, शायद यही मारी थी। केनवक देख के बोलता है आप क्या किसी को भी मार रही हो? वो बोलती बहुत बुरी थी, मेरी आंट ने बताई। केनवक बोलता है आप क्या करेंगे, कैसे सुसाइड दिखाएंगे? सोंगी बोलती वो सोचना तुम्हारा काम है, मेरा काम है बस मारने का।
तभी बाहर से देहू आवाज़ देता है, केनवक बोलता है इधर ही रहो, मैं उसे भेजता हूँ। सोंगी बोलती है एक मिनट देती हूँ, जल्दी करो, और काउंट करना शुरू करती है, फिफ्टी नाइन, फिफ्टी एट। केनवक देहू को बोलता है कि वेट करने बोला था ना। वो बोलता है क्या हुआ मुझे बताओ। सोंगी काउंट करती रहती है। देहू पूछता है कि वो तुम्हारी कजिन नहीं है ना। केनवक उसे चिल्लाता है कि एक बार समझता नहीं है क्या, तुमसे बस प्यार करने का नाटक किया था, इसलिए जाओ यहाँ से। और संगी को जाके हक करता है और बोलता है मैंने उसको बोल दिया हूँ, अब वो नहीं आएगा सामने। फिर वो बॉडी को वो लोग पानी में फेंक देते हैं। केनवक बोलता है मैं तुम्हारी मदद करूंगा, जिसको मारने का है तुम्हें उसमें। वो पूछती किसको मारूं? वो बोलता है कि जिसने तुम्हारी आंट को मारा। वह सेंटे के इलेक्शन के लिए सब प्लान देते रहते हैं। तभी नहजी बोलती है कुछ औरतों के लिए करते हैं, ज़्यादा वोट मिलेगा। एक बोलता है कि एक इंडिपेंडेंट वुमेन को ढूंढते हैं उसके लिए। चीफ यंग बोलती ढूंढना क्या, नहजी है ना, वो अकेले अपने बच्चे को संभालती है। वहाँ इंस्पेक्टर को गेम खेलती रहती है, देखती है कि बार बार सेंटा का रिक्वेस्ट आ रहा है और वो रिजेक्ट करती रहती है। फिर उठा के बोलती मना क्यों ना बात करने से। वहाँ से सोंगी बोलती इतना आराम से कैसे बैठ सकती हूँ जबकि मैं कभी भी तुम्हारे पीछे आ सकती हूँ। इंस्पेक्टर को बोलती तुम्हारे पास भी कुछ सवाल है, मेरे पास भी कुछ सवाल है, तुम्हारी आंट का मारना हमारे प्लान में नहीं था। सोंगी बोलती अगर सामने बोलती तो विश्वास भी कर लेती। वो बोलती किधर मिलना है बोलो, सामने बात करते हैं। सोंगी काट देती है। तभी इंस्पेक्टर को के घर सेंटा आता है। वो बोलता है कि तुम गेम खेल के भूखे रहती इसलिए बस खाना रख के जा रहा हूँ। तभी सोंगी उसे एड्रेस भेजती है। इंस्पेक्टर को वो रेस्टोरेंट में जाती है। तभी एक आके उसे मोबाइल देती है। वो खाने को अच्छे से देखती रहती है कि जहर तो नहीं है। तभी उसे मोबाइल पे सोंगी फोन करके बोलती खा सकती हो, मरोगी नहीं। सोंगी उस रेस्टोरेंट के बाहर बैठ के देखती रहती है। फिर पूछती है मेरी आंट क्यों आई थी। वो बोलती है कि तुम्हारी आंट तुमसे बात करके हमें बताना चाहती थी कि तुम मर्डरर नहीं हो। फिर पूछती तुम्हारी आंट मेन एंट्रेंस में नहीं दिखी, वो कोदाम के साथ कैसे थी। फिर एक पेपर लिख के गिंगसू को देती है। गिंगसू पढ़ के बाहर ढूंढने जाता है। फिर देखता है कि सोंगी बैठी है। सोंगी बोलती रहती है कोदाम किसी पे भरोसा नहीं करता था, इसलिए उसने हर जगह सीक्रेट पैसेज बनाया था। मुझे टीवी पे देख के सब समझ गया है। फिर गिंगसू के गले में हाथ डाल के बोलती है नाजी को ही ये सब फायदा क्यों हुआ, अब इसका क्या होगा। इंस्पेक्टर को जल्दी से जाती है, सोंगी उसके हाथ पे काट के चली जाती है। इंस्पेक्टर को जाती रहती है। तभी नहजी मिल जाती है। वो बोलती है मेरा पीछा कर रही हो। फिर वो बोलती है मैं नहीं कर रही हूँ, क्या कर रही है, यही रीज़न की वजह से शायद उसने हमें यहाँ बुलाई। फिर ये लोग भी आ जाते हैं। इंस्पेक्टर को बोलती है के ने नहीं मारी है कोदाम को, तीन लोग मैंने एंट्रेंस में नहीं दिखे थे, तुम, कोदाम और उसकी आंट। नहजी बोलती मैं तो बस कोदाम को वो लोग के पास ले गई थी, मुझे नहीं मालूम था कि उसे सही में मार देंगे, वैसे भी कौन सा अच्छा आदमी था। इंस्पेक्टर को बोलती है वो लोग ज़रूर उसे कोई दूसरी वजह से मारे होंगे और वो वजह तुम हमें नहीं बता रही या फिर तुम्हें ही नहीं पता होगा। नदी चली जाती है। फिर वो अपने घर जाती है। उसके फादर उसे समझाते रहते हैं कि थोड़ा टाइम अपनी बेटी को भी दिया करो।
सिर्फ काम ही काम मत किया करो। फिर नजी अपनी बेटी को बोलती है कि मम्मा के साथ चलोगी टीवी पे, बहुत मज़ा आएगा, और उसे सुलाती है। फिर लैपटॉप में कोदाम का वीडियो देखती है उसके मरने से पहले का, जो नजी ने रिकॉर्ड की थी। दरवाजे पे बच्चा ठोकता है कि घर में अकेला हूँ, खोलो ना। नजी खोल के देखती है कि कोई नहीं रहता है। तभी सोंगी पीछे से आके उसका स्कार्फ पकड़ के टाइट करती है। यहाँ Inspector koo चीफ योंग से जाके मिलती है और उससे डायरेक्ट पूछती है कोदाम को क्यों मारा। चीफ योंग बोलती क्या बोल रही हो, उसको कहने मारी है। Inspector koo बोलती है कि भले वो तुम्हारे बेटे का दुश्मन हो बट ऐसा नहीं करना चाहिए, कुछ दूसरी वजह है ना उसको मारने की। चीफ योंग बोलती क्या वजह होगी किसी कंपनी के सीईओ को मारने की। Inspector koo बोलती नजी को छुपा के रखने का था ना कि जल्दी ही आएगी और तुम सबको मारेगी। चीफ योंग हंसती रहती है, फिर शॉक हो जाती क्योंकि सोंगी वहाँ नजी का स्कार्फ लेके खड़ी रहती है और बोलती है क्या ये मेरे पे अच्छा लग रहा है। लास्ट एपिसोड में देखे थे सोंगी नाजी का स्कार्फ लेके बोलती है मेरे पे सूट कर रहा है ना। Inspector koo गुस्से में पूछती है क्या तुमने नाजी को मार दी। सोंगी चीफ योंग को बोलती है कि मुझे लोगों को मारना है बट साफ सफाई नहीं करना, इसलिए वो चीफ योंग के साथ काम करना चाहती है एंड वो चीफ योंग भी रेडी हो जाती है। Inspector koo भागती है नजी को देखने के लिए। चीफ योंग के चमचे Inspector koo को पकड़ लेते हैं एंड वहाँ सेंटा और गिंग्स Inspector koo को ढूंढते हैं। फिर सीसीटीवी में देखते हैं कि सुबह अकेले ही निकली थी एंड वहाँ मिस्टर कीम Inspector koo को एक कंटेनर में रख के फेंक देता है एंड वो सीधा कचरे में जाके गिरती है। बेचारी खुद को वहाँ पाके बहुत परेशान रहती है कि करे क्या। एंड ये दोनों उसकी लोकेशन डिटेक्ट करके ढूंढते हैं तो उन लोगों को उसका शू मिलता है जिसमें ट्रांसमीटर होता है। एंड यहाँ Inspector koo सीढ़ी देखती है तो पूरी कोशिश करके जाती है बट सीढ़ी टूट जाती है और वो गिर जाती है। वहाँ चीफ योंग सोंगी को एक घर देती है रहने के लिए जो पूरा पैक रहता है एंड हर जगह कैमरा होता है और उसकी देख रेख ये माली करता है। सोंगी बाहर निकलने का ढूंढती है बट हर जगह बंद रहता है। फिर ट्राई भी करती है ऊपर छलांग मारने का बट करंट लगता है तो वो भी गिर जाती है। चीफ योंग ने उसे घर जैसे जेल में बंद रखी है। बेचारी Inspector koo कचरे में रहती है, बहुत गहरा रिश्ता जो है उसका कचरे से, इसलिए बेचारा सेंटा भी उसे कचरों में ढूंढता है। अगले दिन चीफ योंग अपने दोनों बेटे के साथ किमची बनाते हैं, सारे रिपोर्टर के सामने सोशल वर्क करते हैं। तभी हेंटे मतलब उसका छोटा बेटा एक लड़की को किमची खिलाता है तो सेंटे मतलब उसका बड़े बेटे की जल जाती है। फिर चीफ योंग हेंटे को लेके अंदर जाती है और उसका मुंह किमची में डुबा के बोलती है सेंटे का कैंपेन बिगाड़ो मत, और उसे ले जाने बोलती है। फिर चीफ योंग जाके सोंगी से मिलती है। सोंगी Inspector koo के बारे में पूछती है तो वो बोलती है उसका टेंशन मत लो, बस अपनी लाइफ अच्छे से जियो। वो बोलती है हाँ एकदम अच्छे से जी रही हूँ। फिर वो बोलती कि एक बहुत बुरा आदमी है जो लड़कियों को बेचता है, तुम्हें उसको मारना होगा। फिर वो आदमी लिफ्ट में जाता है जहाँ सोंगी बलून लेके जाती, एक एक बलून फोड़ती है जिससे पाउडर निकलता है और वो मर जाता है। वहाँ Inspector koo उठ के फिर से कोशिश करती है निकलने का, नेट का रस्सी बना के चढ़ती है, फिर सीढ़ी की हेल्प से ऊपर जाती है। सुबह से रात हो जाती है उसको ऊपर जाने में। फिर उसे ऊपर वो लोग बचा लेते हैं। वो नजी को जिंदा देख के बहुत खुश रहती है।
फिर बोलती है कि वो लोग को सोचने देते हैं कि मैं मर गई हूँ। फिर नजी से के के बारे में पूछती है, वो बताती है उस दिन उसको मारने आई थी के। तब जाके नजी ने उसे चीफ योंग के बारे में बता दी सब। बट सोंगी को ये नहीं समझता कि चीफ योंग उसको क्यों पकड़ना चाहती है। फिर नजी की बेटी की धमकी दे के बोलती है कि ये सब सीक्रेट रखना। गिंगसी बोलता है टेंशन मत लो, के सिर्फ उसको ही मारती है जिसने कोई पाप किया हो। नजी को बहुत पछतावा होता है कि उसने चीफ योंग के साथ काम की। इंस्पेक्टर को बोलती है चलो पहले पता करते हैं कि चाहती क्या है। तभी किनसे बताता है कि जो टैटू उसने किनवॉक के हाथ में देखा था वो सेम टैटू उसने लीजियन के हाथ में भी देखा है। एंड लीजियन वही रहता है जिसको किम ग्यूमिन और उसके साथी ने मिलके शिप में मार दिए थे उसको पानी में डुबा के। फिर उसके मोबाइल में किनवॉक का नंबर भी मिलता है। तो गिंगसू उसकी कंपनी में जाके पूछताछ करता है, देहू से भी पूछताछ करता है, बट वो सही से जवाब नहीं देता। वहाँ केनवॉक बहुत गम में रहता है देहू के ब्रेकअप के बाद। ये दोनों उसके घर में जाके देखते हैं कि वो पाउडर खा के बेहोश पड़ा है। फिर उसे मछली के जाले जैसा फंसा लेते हैं। वह नजी अपनी फैमिली के साथ सेंगटे के वोट के लिए शूटिंग करती है। फिर नजी हेंटे के बारे में पूछती है तो सेंगटे और चीफ योंग दोनों गुस्सा हो जाते हैं। फिर चीफ योंग इंस्पेक्टर को के बारे में पूछती है तो वो बोलती है कि बहुत दिन से नहीं मिली हूँ। यहाँ केनवॉक होश में आता है तो देखता है कि उसको बांधे हुए हैं। इंस्पेक्टर को पूछती है कि लेजुन का मर्डर कौन किया, तुम लोगों को कैसे मालूम पड़ा? तो वो बताता है कि कहीं भी सीसीटीवी फुटेज नहीं मिला, हर जगह का सीसीटीवी मिटा दिए थे, बट हम लोग ढूंढते ढूंढते एक एक को मार दिए और कोई सबूत भी नहीं छोड़े। इंस्पेक्टर को फिर बताती है कि के ने अभी बड़ा आदमी दोस्त बना ली है, इसलिए वो या फिर उसके नए दोस्त कभी भी आ सकते हैं तुम्हें मारने के लिए, इसलिए सावधान रहो, हो सकता है तुम्हारे घर को आग लगा दे या फिर कोई बॉम्ब भेज दे। इतना बोल के उसे छोड़ देते हैं। वहाँ सॉन्ग ही मिस्टर किम को बॉम्ब फोड़ के बताती है और बोलती है नेक्स्ट टारगेट में काम आएगा। एंड वहाँ केन वो घर जाके देखता है कि एक बड़ा सा बॉक्स आया है और वो हिलता रहता है, तो वो डर के मारे गिंसू को गले लगा लेता है कि बॉम्ब तो नहीं है उसमें। ये तीनों की फटती रहती है एंड उधर इंस्पेक्टर को बहादुरी से वो खोलती है, देखते हैं कि उसमें बॉडी है किसी की। लास्ट एपिसोड में देखे थे केनवॉक के घर एक बॉक्स आता है जिसमें बॉडी रहती है। फिर कुछ घंटे पहले का दिखाता है जहाँ ये आदमी रिपोर्टर रहता है और न्यूज़ लिखता रहता है। तभी सोंगी रस्सी से उसका गला दबाती है एंड वो जगह को आग लगा देती है। फिर चीफ यंग उसे आके बोलती है कि बहुत अच्छा लगा देख के, काश पहले काम करते हम साथ में मिलके, अब से वैसे भी बहुत बिजी होने वाली हो। वहाँ वो लोग देखते हैं कि बॉक्स वाला जिंदा है। फिर उसे पूछने पे वो बताता है कि सोंगी को एक उसने मेमोरी कार्ड दिखाया था जो उसको कोदाम ने दिया था, बट उसको वो वीडियो नहीं समझता है, इसलिए इस रिपोर्टर को किनवोक के घर भेजी है पता करने की क्या है वीडियो में। सोंगी को गड़बड़ लगता है कि एक नॉर्मल रिपोर्टर को चीफ योंग क्यों मारना चाहती है। यहाँ वो मेमोरी कार्ड देता है। केन वो वीडियो को अच्छे से करके देखता है कि वो वीडियो शिप के पास का है जिसमें ली जियोन, किम ग्यूमिन और कुछ लोग दिखते हैं, बट चेहरा साफ नहीं दिखता। फिर वो लोग को मालूम होता है कि सोंगी ने एक को नहीं मार पाई थी जो उस दिन शिप में मौजूद था किम ग्यूमिन के साथ।
Inspector koo किनवोक को बोलती है कि सोंगी को बोलना मेरे से बात करने, अगर जानना है किसको छोड़ दिया उसने। वो रिपोर्टर की जान को खतरा हो सकता है, इसलिए Inspector koo वो अपने उसको अपने गेम के दोस्त के यहाँ रखती है। वहाँ मिस्टर कीम सीसीटीवी देखता है, वही रिपोर्टर के घर आग लगने का। उसमें देखता है कि एक डिलीवरी गाड़ी बड़ा सा बॉक्स लेके जा रही है तो उसे खटकता है। वो वही डिलीवरी वालों से पूछ के केनवो के घर पहुंचता है, फिर पुलिस बन के उसके घर जाता है। एंड यहाँ केनवो को सोंगी का कॉल आता है। केनवो बोलता है, Inspector koo बोली है उनसे बात करने, वही बताएगी किसको मिस कर दिया है मारने में। वो बहुत खुश हो जाती है सुन के कि Inspector koo जिंदा है। तभी उसका माली आके देखता है कि किसी से बात तो नहीं कर रही। एंड इधर मिस्टर किम घुस के रिपोर्टर के बारे में पूछता है और उसे मारता भी है। फिर उसकी पड़ोसी आती है, केनवो खिड़की से भाग जाता है। वहाँ नाजी सेंटे के वोट के लिए काम करवाती है। तभी गेंगसू आके बोलता है कि शिप की वीडियो में जो एक आदमी बचा है वो सेंटे या फिर हेंटे हो सकता है, क्योंकि तभी चीफ योंग वो फुटेज के लिए रिपोर्टर को मरवाना चाहती है। नाजी बताती है कोदाम ने मरते मरते कुछ बोला था, उसका वीडियो है मेरे पास। फिर वो लोग वीडियो देखते हैं जिसमें वो बोलता है कि वो फाइल सिर्फ मैं यूज़ कर सकता हूँ और वो मैं अपने कबर तक ले जाऊँगा। ये लोग सोचते हैं कि कोदाम किसी पे भरोसा नहीं करता था, किसी को वो नहीं देगा और कहीं वो ऑनलाइन भी नहीं रखा होगा, इसलिए हो सकता है वो चीज़ वो अपने साथ लेके घूमता हो। सेंटा बोलता है जैसे उसकी रिंग जो कभी नहीं निकलता था। ये लोग को समझता है कि उसकी रिंग में ही होगा कुछ जो वो अपनी कब्र तक ले गया है। उधर मिस्टर किम सोंगी को पूछता है कि इनवोक को रिपोर्टर के पास भेजी हो ना, वो नहीं बताती तो उसे इंजेक्शन दे के माली को बोलता है कि बेसमेंट में रख के सबक सिखाओ। वो बेहोश होते होते बोलती है पता भी है Inspector koo जिंदा है। वहाँ केन वो भागते भागते देव के घर पहुंचता है। एंड यहाँ मिस्टर किम नहाजी से Inspector koo के बारे में पूछता है। वो बोलती है अगर चीफ योंग को मालूम पड़ गया तो तुम्हें नहीं छोड़ेगी, इसलिए ये एड्रेस लो और जाओ, वो लोग कोदाम को सामान ढूंढने गए हैं। फिर वो वहाँ से जाता है। वो लोग देखते हैं कि कोदाम की याद में उसका पुतला बना है और उसकी सारी चीजें पुतले के अंदर है। Inspector koo तोड़ने जाती है बट गिंगसू उसे रोकता है। फिर वो लोग को चकमा दे के बाहर बुलाती और खुद अंदर जाके वो पुतला तोड़ देती है। फिर वो रिंग में से वो लोग को मेमोरी कार्ड मिलता है। तभी वहाँ मिस्टर किम भी पहुँचता है। यहाँ सोंगी होश में आके देखती है कि जेल जैसे में बंद है और वो माली हथियार ढूंढ रहा है। फिर वो अंदर से आवाज़ देती है। वो माली अंदर जाके देखता है, तभी सोंगी उसे मार के वहाँ के ड्रेनर से बाहर निकल जाती है। आखिरकार वो घर वाले जेल से पीछा छुड़वा लेती है। यहाँ मिस्टर किम कोदाम के इसमें जैसे ही जाता है सायरन बजने लगता है। सेंटा उसके कोट में रिंग रख के उसे पकड़वा लेता है। फिर दिखाता है कि नेहाजी को Inspector koo ही बोली थी मिस्टर किम को बताने किधर रहेंगे हम। वो सोचती है कि उसने बोली थी कि लेजुन के मरने के बाद सारे लोग शिप में एक एक करके मर गए। एंड जब किम क्यूमिन मरा था तभी चीफ योंग बोली थी कि के को पकड़ने।
फिर वो मेमोरी कार्ड का वीडियो देखती है, उसमें दिखाता है कि एक वीडियो निकाल रहा है एंड किम ग्यून ड्रग लेके आता है। सब लोग मस्ती करते रहते हैं, उसमें लेजिन को भी वो लोग ड्रग देते हैं। ड्रग लेने के बाद सब टल्ली रहते हैं। फिर वो वीडियो निकालने वाला लेजिन को पैसा का लालच देता है और पानी में फेंकता है। लीजू नशे की हालत में गिर जाता है बट तह नहीं पाता है। सब लोग उसकी मदद करना चाहते हैं बट वो वीडियो निकालने वाला मना कर देता है एंड वीडियो यहीं तक खत्म हो जाता है। उसका फेस नहीं दिखता है। इंस्पेक्टर को बोलती है कि ये रहा। फिर देखते हैं कि किम ग्यूमिन के चश्मे में उसकी झलक दिखती है एंड वो हेंटे रहता है। वहाँ देव किनवोक की मरहम पट्टी करके पुलिस वालों को सीसीटीवी फुटेज दिखाता है जिसमें किनवोक लाश लेके जा रहा है। फिर पुलिस उसे पकड़ने आती है बट वो भाग जाता है। एंड यहाँ ये चारों ट्रेन में सोंगी से मिलते हैं। इंस्पेक्टर को उसे वो मेमोरी कार्ड डॉल में रख के देती है और बोलती है नजी को परेशान मत करना है अब से। सोंगी बोलती नजी के घर में ये घड़ी दिख रहा है, बॉम्ब है वो, इसलिए जब तक ट्रेन ना खुले निकलना मत, नहीं तो बटन दबा के उड़ा दूंगी। नजी जल्दी से अपने फादर को कॉल करके बोलती है कि जल्दी घर से बाहर निकलने। सोंगी ट्रेन से उतर जाती है और वो बॉम्ब का बटन एक बच्ची को दे देती है। वो बच्ची बटन दबाती है एंड वो घड़ी में सिर्फ अलार्म बजता है, टूट जाता है। वहाँ चीफ योंग मोंग से राय मशवरा लेती रहती है। फिर सोंगी की फोटो भी बताती है। वो बोलता है जल रही है ये अंदर से, किधर है ये? एंड उसी टेम्पल में हेंटे को भी बंद करके रखे रहते हैं कि कोई प्रॉब्लम खड़ी ना करे। एंड वहाँ सेंटे एक ब्रिज क्रॉस करता रहता है और उसकी फटती हुई रहती है। फिर वो ब्रिज पे गिरता है, तभी सोंगी आके बोलती ठीक हो ना। लास्ट एपिसोड में देखे थे सेंटे को सोंगी मिलती है। सोंगी उसे हेंटे के बारे में पूछती है कि किधर है, घर पे भी नहीं था। सोंगटे पूरा डर जाता है। वो बोलती है कि तुम्हारे छोटे भाई की वजह से तुम्हें बहुत प्रॉब्लम हो रही है ना इलेक्शन में, अगर वो मर गया तो न्यूज़ आएगी कि सेंटे ने बेचारे अपने भाई को खो दिया, तो सब लोग दया दिखाएंगे। वो खुश हो जाता है, अगर वो मर जाएगा तो टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी मुझे। फिर सोंगी टेम्पल में जाके देखती है कि पहले से सब लोग हेंटे को ढूंढ रहे हैं। वहाँ हेंटे भगता रहता है, फिर उसको इंस्पेक्टर को पकड़ती है और चीफ योंग को जाके दे देती है। फिर उसे बोलती है अगर अपने बेटे को केस से बचाना है तो उसे सरेंडर करने बोलो, जेल में रहेगा तो कोई नहीं मार पाएगा। बट चीफ योंग एक माँ होने के नाते अपने बेटे को कभी सरेंडर करने नहीं देती, बल्कि कहीं उसको छुपा के रखती। इंस्पेक्टर को बोलती अगर मैं के होती तो उसे ढूंढती नहीं किधर है वो, बल्कि उसको बिल से बाहर निकालती। फिर उसके बाद से हर जगह न्यूज़ आने लगती है कि सेंटे का छोटा भाई हेंटे ड्रग लेता है और उसने ही किसी का मर्डर भी किया है। चीफ यंग एक न्यूज़ वाले को पैसा दे के साबित करवाती है कि वो वीडियो नकली है। सेंटे आके पूछता है हेंटे किधर है, मुझे उसे मारना है। चीफ यंग एक चमाट मारती है और बोलती है वो सब मत सोचो, बस अपने इलेक्शन पे ध्यान दो। वो लड़का याद है जिसने अपनी गर्लफ्रेंड की वीडियो वायरल किया था, वो उसकी गर्लफ्रेंड वो जाती रहती है बस से, तो सोंगी उसे डॉल देती है और बोलती है कॉल करने। फिर चीफ यंग बहुत कोशिश करती है सेंटे का इलेक्शन बचा सके, बट कुछ नहीं होता। तो आखिरकार इंस्पेक्टर को के पास जाती है और घुटने टेक के बोलती है बस मेरे बेटे को मरने मत दो, जो बोलोगे वो करूंगी। इंस्पेक्टर को बोलती है ठीक है, बस मुझ पर शक मत करना।
फिर कैन वॉक सोंगी से मिलता है और पूछता है कैसे मार रहे हैं। फिर वो बताती कि मैंने शिप वाला वीडियो रिलीज नहीं की। जरूर Inspector koo सोची होगी कि अगर ज़्यादा लोग हेंगटे पे नज़र रखेंगे तो मैं उसे मार नहीं पाऊंगी। Inspector koo जो मेमोरी कार्ड दी थी सोंगी को, कैन वो चेक करके बोलता है कि इसमें कुछ फाइल डिलीट है, गोदाम ने ज़रूर दूसरे बड़े लोग का भी वीडियो रखा होगा। Inspector koo नहीं चाहती कि सोंगी वो सबको भी मारे। सोंगी बोलती है चलो फिर बाकी वीडियो लेते हैं। वहाँ ये लोग सब बैठ के प्लान बनाते रहते हैं। गिनसी बोलते हैं कि क्यों हम बुरे लोग के लिए लड़ रहे हैं, के को दे देते हैं ना, सबको मार देगी। बट उसकी कोई नहीं सुनता तो वो ऑफिस जाता है। वहाँ लैपटॉप में के का मैसेज पड़ता है कि मुझे दो वीडियो मैं सबको मारती हूँ। फिर वो वॉशरूम में जाके उसे पेन ड्राइव दे देता है। फिर के का असल गेम शुरू होता है। वो लड़की से सबको बॉटल भिजवाती है जिसमें डॉल होता है। ऐसा ऐसा करके सब बुरे लोग को डॉल भिजवाती है। वहाँ चीफ यंग फाउंडेशन के लिए काम करती रहती है एंड रिपोर्टर्स हम वेट करते रहते हैं उसके बेटे के बारे में पूछने के लिए। फिर चीफ यंग बोलती रहती है, तभी गुस्से में एक उस पर एसिड फेंकता है। फिर हॉस्पिटल में Inspector koo चीफ यंग का फोटो खींचती रहती है और बोलती है कि हैंगटे के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस अरेंज करो ताकि वो माफ़ी मांग सके। फिर हैंगटे की स्टाइलिश आके उसे तैयार करती है। तभी उसको मैसेज आता है कि तुम्हारी फैमिली तुम्हें मारना चाहती है, एक मिलियन तैयार रखो। हैंगटे उसे मोबाइल लेके देखता है कि एक ऑडियो आया है जिसमें सेंगटे के को बोलता है कि हैंगटे को मार दो ताकि हमारी परेशानी खत्म हो। फिर हैंगटे चीफ योंग को सेंगटे के बारे में बताता है और बोलता है प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अब्रॉड चला जाऊंगा। वहाँ सब रिपोर्टर वेट करते रहते हैं, तभी हैंगटे के फैन सब भी आते हैं एंड यहाँ सोंगी मिस्टर किम को बेहोश करके चीफ योंग को ले जाती है। वहाँ हैंगटे आके भाषण देता रहता है, तभी एक लड़की चिल्लाती है कि अच्छे से माफी मांगो, और वो वही रहती है जिसे हैंगटे ने किमची खिलाया था। वो बोलता है लेके जाओ उसको, तभी सारी लड़की भड़क जाती है और स्टेज पे जाके उसे मारने लगती है। वहाँ सोंगी चीफ योंग को एक स्टेज पर रखती है और उसे बाकी बीस लोग का वीडियो दिखाती है जो पाप किए रहते हैं। एंड उधर वही बीस लोग एक गोडाउन में जाते हैं पैसा लेके, मतलब सोंगी ने सबको ब्लैकमेल की थी उन लोग के वीडियो से। फिर सोंगी पूछती है कि कौन सबसे ज्यादा बुरा है, किसको मारूं, बीस लोगों को या फिर तुम्हारे बेटे हैंगटे को? दोनों जगह बॉम्ब है, जिसको भी चूज करोगे वो लोग बम करके उड़ जाएंगे। वहाँ गोडाउन में वो लोग देखते हैं कि टेडी बियर से अटैच सेंगटे भी उधर है। यहाँ सोंगी बोलती है कि कोई भी एक बटन अपने सिर से दबाओ, फिर वो लोग मर जाएंगे, अगर नहीं दबाओगी तो मैं दोनों दबा दूंगी। तभी चीफ यंग अपने बेटे वाला बटन दबा देती है। ये लोग शौक हो जाते हैं कि सोंगी उससे पूछती क्या पता था तुम्हें बीस लोगों के साथ सेंगटे भी है। सोंगी बोलती है बहुत अच्छा काम किया अपने नालायक बेटे को मारने का और बीस लोगों को बचाने का, बट ये रहा ट्विस्ट। फिर सोंगी बोलती है कि अब या तो बीस लोग या फिर तुम, किसको चुनोगे?
वो चीफ योंग का बटन दबाती है। सोंगी बोलती अच्छा बनने की कोशिश कर रही हो। फिर वो उसकी आंख देखती है तो जल्दी से पट्टी खोल के देखती है कि वो चीफ योंग नहीं Inspector koo है। सोंगी गुस्से में चिल्लाती रहती। लास्ट एपिसोड में देखे थे कि सोंगी जिसे चीफ योंग समझ रही थी वो Inspector koo ही निकलती है। उसे देख के सोंगी तो बहुत गुस्से में रहती है। फिर Inspector koo बताती है कि ये सब की प्लानिंग उसने पहले ही कर ली थी। के को हेंगटे का वीडियो देने के बाद हेंगटे को पकड़ी जाके ताकि चीफ योंग को बता सके कि Inspector koo कुछ भी कर सकती है। और जो चीफ वाला वीडियो भी रिलीज़ की थी Inspector koo, वो भी इसलिए की थी कि ज़्यादा लोग उस पर ध्यान दें और चीफ योंग Inspector koo की हेल्प भी मांगे। और जो चीफ योंग पे अटैक किया था वो भी उसका प्लान ही था। तब जाके Inspector koo चीफ योंग का फोटो देख के पट्टी लगाती है। सोंगी सदमे में चली जाती है कि Inspector koo ने उसे मात दे दी। सोंगी केनवक को बोलती है कि जाके देखो और कोई तो है नहीं ना इधर। सोंगी बोलती कितने पापी लोग हैं, इसलिए मारना जरूरी है वो लोग को। वहाँ गोडाउन में गिंगसू जल्दी से पहुंच के वो लोग सबको बाहर निकालता है। यह Inspector koo सोंगी को बाद में घुमाती रहती है, जो टाइम लेती रहती है। वह गिंगसू सबको बचा लेता है। तभी एक बोलता है कि सेंगटे अंदर ही है, वो जल्दी से अंदर जाता है। तभी यहाँ Inspector koo बटन दबा देती है सोंगी के बोलने पे। वहाँ गिंगसू सेंगटे को भी बचा लेता है। यहाँ सोंगी बहुत खुश होकर उसे गले लगाती है कि पहली बार किसी ने मेरे लिए किसी को मारा है। Inspector koo उसे टाइट पकड़ के बोलती कि साथ में चलते हैं पुलिस स्टेशन। सोंगी को समझ जाता है कि एक भी मरा नहीं होगा और जो गिंगसू ने भी पेन ड्राइव दिया था के को, वो भी Inspector koo ने ही बोली थी। इधर भी के को मात दे देती है Inspector koo ने। सोंगी पूछती है कि मेरा प्लान तुम्हें कैसे मालूम हुआ। वो बताती है कि वो लड़की की गर्लफ्रेंड ने Inspector koo को पूरा बता दी थी और बोली कि उसको और लोगों को मरने से बचा लेने। तभी वहाँ से केनवॉक सेंटा को लेके आता है एंड तभी वहाँ चीफ योंग भी अपनी पलटन को लेके पहुँचती है। सोंगी पे गोली चलाती है तो केनवॉक वो गोली खा लेता है। Inspector koo जल्दी से पर्दा गिरा देती है, फिर बॉम्ब को चीफ योंग के पास फेंक के सोंगी उस पर बटन दबाती है और सेंटा को लेके भाग जाती है। वहाँ बॉम्ब टिक टिक करके भूम हो जाता है। फिर Inspector koo सोंगी का पीछा करती है। यहाँ नजी लोग आके Inspector koo को ढूंढती है। चीफ योंग से पूछती है जो छुप के बैठी थी, वो बोलती है मर गई होगी। नजी सारे रिपोर्टर को बोलती है कि इधर है चीफ योंग, वो भड़क जाती है। गिंगसू आके केनवो को भी बचा लेता है। फिर वो बताता है कि सोंगी किधर गई होगी। यहाँ सोंगी सेंटा को लेके एक ट्रेन के डब्बे में चढ़ती है। तभी वहाँ से Inspector koo भी निकलती है, क्योंकि उसे भी केनवोक ने बता दिया था कि सोंगी कौन से डब्बे में होगी। Inspector koo बोलती है कि अगले स्टेशन पे सारी पुलिस पहुंची है तुम्हें पकड़ने के लिए, इसलिए सेंटा को छोड़ो और शांति से रहो, बट वो नहीं सुनती। Inspector koo बोलती कितनी स्मार्ट थी तो बुरे लोग को मारने से अच्छा अच्छे लोग को बचा लेती, तो आज यहाँ नहीं होती। सोंगी बोलती तुम स्मार्ट बन के क्या कर ली, तुम्हारे हस्बैंड ने तो सुसाइड कर लिया, तुम्हें क्या लगता है कौन है अच्छा आदमी, ये सेंटा?
तुम्हें कभी शक नहीं हुआ कि ये तुमसे इतना अच्छे से क्यों पेश आता है? सबका एक मकसद होता है और इसका मकसद था कि वो पछतावा कर सके, क्योंकि इसकी वजह से ही तुम्हारे हस्बैंड ने सुसाइड किया है। अगर पहले ये बता देता कि वो लड़की के साथ था तो तुम्हारा हस्बैंड नहीं मरता। सो ये रहता है सबसे बड़ा सीक्रेट कि सेंटा ही रहता है वो लड़की का बॉयफ्रेंड, जिसके बारे में अफवाह थी कि वो Inspector koo के हस्बैंड के साथ थी। Inspector koo पूरा शॉक हो जाती है। फिर उसे पूछती कि सच नहीं है ना? सोंगी बोलती है क्या मैं तुम्हारे लिए सेंटा को मार दूं? बट Inspector koo उससे लड़ती है और उसे लेके ट्रेन से कूद जाती है। दोनों जंगल में जाके गिरते हैं। फिर पुलिस सोंगी को ले जाते हैं। Inspector koo को ये तीनों हालचाल पूछते रहते हैं। सोंगी वो लोग को देख के जेलस फील करती है क्योंकि उसका कोई दोस्त नहीं रहता है। फिर Inspector koo कि ये लोग मिल के हॉस्पिटल में देखभाल करते हैं। फिर नहजी पुलिस स्टेशन जाके कोदाम वाला वीडियो देती है और बोलती कि मैं गवाही देने के लिए रेडी हूँ और भी है मेरे पास वीडियो बड़े बड़े लोगों का। फिर पुलिस चीफ योंग को अरेस्ट कर लेती है। कैनवॉक हॉस्पिटल में एडमिट रहता है। नहजी अब अपनी बेटी को टाइम दे पा रही है। Inspector koo को गेम से फुर्सत नहीं है। गिंगसू ने अब अपना डिटेक्टिव एजेंसी खोल लिया है, वो भी Inspector koo के घर ही में एंड उसकी डिटेक्टिव Inspector koo ही रहेगी। फिर वो जाती है सेंटा के घर और उसे बोलती है कि जो हुआ उसे भूल जाओ, चलो नया काम शुरू करते हैं। वहाँ सोंगी से इतना सब केस का पूछताछ कर रहे होते हैं। वो जेल में भी सनसेट का मज़ा ले रही होती है। एंड यहाँ ये लोग वेट करते रहते हैं कोई आएगा करके। फिर जाके एक क्लाइंट आती है, उसे देख के ये लोग शॉक रहते हैं। Inspector koo बोलती है कुछ तो गड़बड़ है एंड यही ड्रामा ख़त्म हो जाता है। सो, आपको ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसे ही इंटरेस्टिंग ड्रामा के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर बजाएं। Bye, take care.